हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality education of K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक बढ़िया वाली पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट। और बेटा हिंदी मीडियम के जो हमारे प्यारे स्टूडेंट्स हैं जो क्लास 6 से क्लास 12 यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड में पढ़ रहे हैं, वो मस्त वाली बहुत तंदुरुस्त वाली पढ़ाई कर सकते हैं free of cost Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर। और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन तो चेकआउट कर ही सकते हैं। बेटा मेरा नाम है जीशान, मैं हूं आपका मैथ्स मेंटोर, आपको लेकर चल रहा हूं बेटा application of derivatives जो चैप्टर हमारा है उसकी exercise 6.3 के क्वेश्चन 24, 25, 26 यानी तीन क्वेश्चंस हमें इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर वीडियो में, इस सेशन में खत्म करने हैं, अच्छे से समझने हैं। क्वेश्चन पढ़ लो बेटा। Show that the right circular cone of least curved surface area, least curved surface area, समझ रहे हो, लीस्ट मतलब मिनिमम कर्व्ड सरफेस एरिया। ध्यान से सुनो, गिवन वॉल्यूम, वॉल्यूम गिवन है भैया, काहे का वॉल्यूम गिवन है, कोन का। अब सुनो तुम ढंग, ढंग से सुनना जी सर, प्रीवियस अगर क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस मेरे से एक्सप्लेनेशंस देखें तो आपको समझ में आ जाएगा, अच्छे से आ जाएगा। क्या गिवन है, गिवन है भैया कि वॉल्यूम हमें गिवन है सर, वॉल्यूम हमको क्या है गिवन। अब वॉल्यूम अगर हमें गिवन है तो हम क्या करेंगे, वी जो है ना हमारा वो क्या है, वी हमारा वॉल्यूम हमारा कांस्टेंट कहलाएगा। गिवन वाली चीज इन क्वेश्चंस में हम कांस्टेंट मानते हैं, फिक्स्ड मानते हैं, ठीक है। Volume of the cone is given, ठीक है सर, ध्यान से देखना जी सर। तो वॉल्यूम क्या कहलाएगा, वॉल्यूम कहलाएगा वही अपना कोन का वॉल्यूम आपको पता ही है बेटा, one upon three pi R square H है ना। तो हमने क्या माना, आर मान ली बेटा। पहले अपन चलो कोन बना ही लेते हैं, चलिए सर, तो यहां अपन कोन बना ही लेते हैं सर, ये अपना कोन बन गया, ठीक है, ठीक, डन। तो दिस इज बेटा कोन का अपन कहेंगे सर हाइट, दिस इज बेटा कोन का रेडियस, और स्लेंट हाइट भी यहां बनानी पड़ेगी क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें स्लेंट हाइट के बारे में भी बात करनी पड़ेगी। कर्व्ड सरफेस एरिया के बारे में बात हो रही है ना। अरे भाई सीधी लाइन नहीं बनती यार इसमें, ठीक है डन। तो ये सीधी लाइन अप्रोक्सीमेटली बन गई मुझसे, जितनी बन सकी मैंने बना दी, ठीक है डन, ठीक है डन। तो आगे देखते हैं सर जी, ये हो गई height, height of the cone, ठीक है, ये हो गई बेटा रेडियस ऑफ द कोन, तो आर लिख लिया, और ये हो गई बेटा slant height of the cone जिसको मैंने एल लिख लिया। बेटा स्लेंट हाइट, भाई मुझे उम्मीद है कि तुम क्लास नाइन्थ अच्छे से पास करके आए हो, स्लेंट हाइट पता होगा तुम्हें कोन में क्या होती है, ठीक है डन सर। अब यहां अपन को जो चीज समझनी है वो ये है कि यहां वो काई की बात हो रही है, लीस्ट कर्व्ड सरफेस एरिया, जो हमें curved surface area C S A curved surface area रखना है ना, वो मिनिमम रखना है सर। क्या रखना है, मिनिमम। कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला आपको कोन का पता होना चाहिए, पाई आर एल, ये हमें मिनिमम रखना है। लेकिन एक नाटक है सर, जिस चीज को मिनिमम या मैक्सिमम रखना होता है उसके फॉर्मूले या एक्सप्रेशन में एक वेरिएबल आना चाहिए, पर यहां तो आर और एल दोनों वेरिएबल हैं। आर यानी रेडियस ऑफ द कोन कुछ भी हो सकती है, बढ़ सकती है घट सकती है। एल यानी कि slant height of the cone बढ़ सकती है घट सकती है, कोई बात नहीं है। अब क्या करें सर, पहला काम तो यही होगा बेटा कि एल को हटाओ या आर को, किसी एक को हटा के एक ही एक ही वेरिएबल में लेकर आओ। तो sir show that the right circular cone of least curved surface area given volume, ठीक है, वॉल्यूम अपन को दिया है, वॉल्यूम अपना कांस्टेंट है, has an altitude equal to, ठीक है, एल्टीट्यूड अपन को ये प्रूव करना, वो मैं बाद में प्रूव करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी अपन आगे की बात करें, सुनो ध्यान से सुनना, ठीक है। अब यार बच्चा एक काम कर सकते हैं अपन, क्या सर, एक काम ये हो सकता कि अगर हम, ध्यान से सुनना, यहां इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में हमारे पास आर भी है, एच भी है और एल भी है, तीन तीन वेरिएबल वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में तो भाई साहब मजा आ जाएगा। सर सबसे पहले हमें पता होना चाहिए स्लेंट हाइट जो एल है ना उसका स्क्वायर होता है R square radius square plus H square के, ये आपको पता होना चाहिए। L square is equal to H square plus R square, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है सर, पक्की बात है? हाँ सर बिल्कुल पक्की बात है। तो यहां चेंजेस करना है हमें, यहां आर को हटा के या तो एल में कन्वर्ट करो या एल को हटा के आर में कन्वर्ट करो, कुछ एक काम तो करना पड़ेगा। सर क्या कर सकते हैं आप बताओ, देखो मैं बताता हूं आपको, सुनना ध्यान से सुनना जी सर। देखो बच्चा, या तो आप, या तो आप आर और एल दोनों को एच में कन्वर्ट कर दो, दोनों को एच के टर्म्स में कर दो, या फिर आर को रहने दो एल में कर दो, आर को एल में कर दो या एल को आर में कर दो, कोई एक काम आपको करना पड़ेगा। अभी बताता हूं, ध्यान से सुनना। अपन एक काम करते हैं, क्या सर, अपन आर की वैल्यू निकालते हैं यहां से। आर स्क्वायर क्या आएगा बेटा, नहीं ये तो रूट में चला जाएगा, रुको जरा। आर स्क्वायर की वैल्यू अगर मैंने यहां से निकाल दी तो आर स्क्वायर हो जाएगा बेटा, R square is equal to L square minus H square, ठीक है, L square minus H square, ठीक है भैया। एल हमारा वेरिएबल है, एच हमारा वेरिएबल है। आर स्क्वायर की वैल्यू यहां रखेंगे अगर one upon three pi, R square की वैल्यू हमने लिखा बेटा L square minus H square, ठीक है, ये यहां लिखा इंटू एच, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा एल और एच में हो गया, ठीक है, एल और एच में हो गया, ठीक है, ये एल और आर में है, ठीक है, is equal to V, is equal to V, ठीक है सर, आर मर गया यहां, ठीक है। अब यहां अगर मैं एच का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या होगा, ये हो जाएगा v is equal to one by three pi h into L square is, अंदर कर देता हूं, L square h minus h into h square is h cube, ठीक है सर, ब्रैकेट क्लोज, डन है, बिल्कुल डन है। इसको वहां भेजेंगे तो थ्री वी अपॉन पाई आ जाएगा is equal to L square h minus h cube, ठीक है। यहां से अगर एल की वैल्यू निकालेंगे तो एल की वैल्यू एच में आएगी और आर को भी एच में करना है तो आर भी एच में आ सकता है। एक सेकेंड रुको, एल की वैल्यू निकालते हैं यहां से थ्री वी अपॉन पाई, ठीक है, माइनस से ये प्लस का एच क्यूब बन जाएगा is equal to L square H, और एच निकालने के लिए यहाँ एल से डिवाइड करेंगे, एल स्क्वायर को भेज देंगे यहाँ, three V upon pi L square यहाँ आ जाएगा, H cube upon L square यहाँ भी आ जाएगा। ये एच की वैल्यू आ गई, एच की वैल्यू आई अपने पास एल में, नहीं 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 उल्टा कर दिया यहाँ, एच एच से डिवाइड करना चाहिए था, रुक जाओ, एच को भेजो यहाँ, तो एच यहाँ आ जाएगा प्लस एच क्यूब के नीचे अपॉन एच आ जाएगा is equal to L square, ठीक है। चलो इसको देखते हैं बेटा, इसको जल्दी से इतना कॉपी करो। यहां यार एक और काम किया जा सकता है, यहां देखो एक और काम अपन कर सकते हैं, अगर अपन इतना लंबा चौड़ा ना करें, इसको हटा दें, <clears throat> ठीक है, इसको हटा के एक काम करते हैं, इसको भी इरेज करो, हम्म, इसको इसको भी इरेज करो, ठीक है। अपने पास ये है, ये सारी चीजें अपने पास हैं, ठीक है। अब अपन एक काम कर सकते हैं, यहाँ एल को हटा सकते हैं अपन, और एल यहाँ से तो हटेगा नहीं, यहाँ से हटेगा, तो एल की वैल्यू क्या आएगी बेटा, इसको रूट, तो ये रूट के अंदर चला जाएगा, R square plus H square, ये पॉजिटिव ही आएगा, प्लस माइनस मत लगा देना, ठीक है। तो ये एल की वैल्यू अपन ने यहां रखी, पाई, ठीक है सर, आर, ठीक है सर, एल हटा के हमने इसको किस में चेंज कर दिया sir, R square plus H square, ठीक है। आप सुनते हैं ना जी सर, हमारा मेन मकसद है हम इसको एक वेरिएबल में कन्वर्ट करें, तो सर पाई आर, पाई तो कांस्टेंट है, आर, ठीक है, आर आ गया, अब एच, एच हटाना है सर, आर आ गया, आर आ गया, एच, अब एच को हटा के आर लाना है, है ना, एच को हटा के हमें आर लाना है, तो सर इसके लिए क्या करेंगे, सिंपल है, कोई बड़ी बात नहीं है बेटा, यहां से अब मदद लेंगे, अब we will take help from this side, अब यहां से हेल्प लेंगे, we constant है तो थ्री को इधर भेजो, थ्री वी हो गया is equal to pi R square H, ठीक है सर। एच, एच हटाना है, मैं फिर बोल रहा हूं I have to remove H, हम्म, तो सर एच निकालेंगे यहां three V upon pi R square is equal to H, ये एच की वैल्यू आ गई। एच की वैल्यू में कौन है भैया, आर है बस, v is not variable, v fix है, v is a volume, volume constant है, यहां रख देंगे तो ये क्या आएगा, pi r under root r square upon one, ठीक है, प्लस एच स्क्वायर, बेटा ये एच है, एच स्क्वायर होगा नाइन वी स्क्वायर, ठीक है सर, नाइन वी स्क्वायर, इसका नाइन, इसका v square upon pi square और आर की पावर फोर। तो अब आप ये देखो बेटा, ये पूरा का पूरा किसमें चेंज हो गया, आर में चेंज हो गया। देखो कर्व्ड सरफेस एरिया को अपन ने एक ही वेरिएबल में चेंज कर लिया एंड that is are, ठीक है ना, डन सर। अब बेटा ये हमारा कर्व्ड सरफेस एरिया बन गया और ये पूरा का पूरा, मैं फिर बोल रहा हूं, ये पूरा का पूरा बेटा किसमें हो गया, ये एक ही वेरिएबल में and that is R R R. V is not a variable, V is fix, तो ये हो गया हमारा कर्व्ड सरफेस एरिया, ठीक है। अब कर्व्ड सरफेस एरिया को अपन एक काम करते हैं, ए से लेट कर लेते हैं सर, ए है, ए इज पाई आर, ठीक है, अंडर रूट, डन सर, इसको लिख लेते हैं अपन वही nine V square upon पाई स्क्वायर आर की power four plus R square, ठीक है, डन, यस सर डन। अब ये लिख लिया यार। अब आगे अपन स्टेप लेने से पहले हमने, मतलब मैंने आपको पहले भी बताया है कि आगे स्टेप लेने से पहले आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि हमें स्टेप लेने क्या है और हमें स्टेप क्यों लेना है, है ना। द थिंग्स आर, हमें स्टेप क्यों लेना है और हमें कौन से स्टेप लेना है, ठीक है। तो सर हमें पहला स्टेप लेना है, क्योंकि हम सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट के हिसाब से ही करते हैं। पहला स्टेप है कि भैया इसको डिफरेंशिएट करो, है ना। अब ये जो पूरा आर के टर्म्स में, लेकिन यार रूट में, और रूट अपन हटाते हैं, याद करो रूट हटा के ही डिफरेंशिएशन करते हैं, तो अपन क्या करेंगे, इसका स्क्वायरिंग कर देंगे सर। अपन इसका करेंगे squaring both sides, squaring both sides. Sir दोनों तरफ हमने क्या कर देना है, स्क्वायरिंग। और स्क्वायरिंग करने से क्या होगा सर, ए बन जाएगा ए स्क्वायर, और बेटा जो बगल में उसके लिखा हुआ है आरएचएस में उसका भी स्क्वायर होगा, तो बच्चा इसका ए स्क्वायर हो जाएगा, ए का ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है सर। पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर हो जाएगा, आर का स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा, और बेटा इसका स्क्वायर रूट टूट जाएगा तो ये हो जाएगा nine v square upon <clears throat> pi square, ठीक है, आर की पावर फोर, ठीक है, प्लस आर स्क्वायर, सर ये हो जाएगा, है ना। इसको थोड़ा और सॉल्व कर लो अंदर मल्टीप्लाई करके, तो ये क्या हो जाएगा sir, a square is equal to pi square r square into this, तो ये हो जाएगा nine v square pi square r square upon pi square r की power four, done, plus pi square r square into r square, तो ये हो जाएगा pi square r square into r square r की पावर फोर, काटा पीटी तो बनती है, पाई स्क्वायर पाई स्क्वायर कट गया बेटा, आर स्क्वायर से ये कट के आर स्क्वायर आया नीचे, तो हमारे पास ए स्क्वायर आया क्या, हमारे पास ए स्क्वायर जो एरिया का स्क्वायर आया, that is that is that is that is nine v square, ठीक है सर, नाइन वी स्क्वायर है ना, अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है, अपॉन आर स्क्वायर। सर देखो कितना छोटा आ गया ये, है ना, कितना बड़ा सा लग रहा था, प्लस पाई स्क्वायर आर की पावर फोर, पाई स्क्वायर आर की पावर फोर, ये आ गया सर, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसको अपन को एक और बार लेट करना पड़ेगा क्या, क्योंकि ए स्क्वायर नहीं, अब अपन लेट करेंगे इसको, let z is equal to a square. ये जो ए स्क्वायर है ना सर, हाँ, इसको अपन z मान लेंगे कि ये z है, z is equal to nine v square. कई क्वेश्चंस करा चुका हूं बेटा इस प्रोसेस के, ठीक है, जिसके रूट आते हैं ना उसमें अपन को ये करना पड़ता है, स्क्वायर करके z मानना पड़ता है। अब हम करेंगे इसका step number one, that is differentiation. तो स्टेप नंबर वन करते हैं बेटा differentiating, differentiating with respect to, बेटा r के रिस्पेक्ट में होगा क्योंकि r है पूरे, पूरे में r है, ठीक है। तो होगा क्या सर, होगा ये बेटा कि इसको पूरे को f ऑफ आर मान सकते हैं अपन, फंक्शन एफ एक्स नहीं, f ऑफ आर, और f ऑफ आर है ये, ये z है, हाँ सर। तो अपन क्या करेंगे, इसके पीछे लगा देंगे d by d r, sir इसके पीछे लगा देंगे d by d r, z तो है ही, हाँ सर, ए स्क्वायर तो भूल जाओ आप, ये तो गया, z आ गया, z को अपन f ऑफ आर भी बोल सकते हैं, इज इक्वल टू बेटा बीच में प्लस है तो अपन क्या करेंगे d बाई डी आर दोनों में अलग अलग लगा देंगे, d by d r nine v square upon r square, ठीक है, plus d by d r D by d r pi square r की पावर फोर। डन ये सर, अब ध्यान से सुनो जी सर जी सर जी सर, ये हो जाएगा अपना एफ डैश एक्स, एक्स नहीं सर आर, ठीक है, और ये हो जाएगा बेटा अपना d z by d r, ये तो यही रहेगा, ठीक है, d z by d r is equal to बेटा नाइन और वी स्क्वायर ये दोनों कांस्टेंट हैं, वी बेटा वॉल्यूम मैंने लिख दिया था, कहां है वी, वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो सर नाइन वी स्क्वायर पीछे आ जाएगा, d बाई डी आर बेटा किसका आएगा वन अपॉन आर स्क्वायर, तो वन अपॉन आर स्क्वायर को अपन ऐसे लिख सकते हैं आर की पावर माइनस टू, ठीक है, नाइन वी स्क्वायर पीछे आ जाएगा, d by d r और one upon r square, one upon r square को आर की पावर माइनस टू लिख सकते हैं, प्लस सर पाई स्क्वायर बेटा पाई स्क्वायर तो खुद कांस्टेंट है, d by d r r की power four, d by d r r की पावर फोर। डन है, यहां से डन है। चलो आगे की बात करते हैं। तो बेटा यहां पर हमने d by d x x की पावर एन पढ़ा था ना, d by d x x की पावर एन क्या होता सर ये एन एक्स की पावर एन माइनस वन। अब एक्स की जगह अगर आर आ जाए तो क्या होगा, कुछ नहीं sir, d by d r, d by d r r की पावर एन, तो ये हो जाएगा एन आर की पावर एन माइनस वन, बस एन आ जाएगा आर की जगह, सॉरी आर की एक्स की जगह आर आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी बेटा देखो d by d r r की पावर एन, एन की जगह माइनस टू है तो ये आ जाएगा माइनस टू आर की पावर एन की जगह माइनस टू और माइनस वन माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा बेटा इसकी जगह, ठीक है, इसकी जगह आ जाएगा माइनस टू आर की power minus three, minus two r की पावर माइनस थ्री, तो इसको लिखते हैं बेटा nine v square bracket minus two r की power minus three bracket close, done sir, plus ठीक है pi square as it is, ठीक है। इतने पार्ट को भी बेटा अपन ऐसे ही सॉल्व करेंगे इसी फॉर्मूले से, तो क्या आएगा four pi four r cube आएगा, क्या आएगा बेटा फोर आर क्यूब, डन है सर, बिल्कुल डन है। और ये आया बेटा हमारा क्या d z by d r equal to, ये आया सर हमारा एफ जेड आर। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर, थोड़ा और अच्छे से लिखते हैं, माइनस माइनस सही सेट करके सेटल करके, तो ये आ जाएगा बेटा अपना नाइन टू एटीन माइनस का एटीन वी स्क्वायर आर की पावर माइनस थ्री है ना, माइनस थ्री को अपॉन भी लिख सकते हैं, one upon r cube plus four pi square r cube, four pi square r cube. तो सर ये क्या आया हमारे पास, हमारा एफ डैश आर आया। पहला स्टेप कंप्लीट हो गया, दूसरा स्टेप करने चलेंगे सर। दूसरा स्टेप क्या होगा बेटा, दूसरा स्टेप होगा सर, ध्यान से सुनिएगा, दूसरा स्टेप होता है आपका जो एफ डैश आर आया उसको इक्वल टू जीरो रख के क्रिटिकल पॉइंट निकालो। दूसरा स्टेप एफ डैश आर जो आया, या आप कह सकते हो d z by d r जो आया, इसको आपको इक्वल टू जीरो रख के आर की वैल्यू निकालनी है। यहां आर चल रहा है तो आर की वैल्यू निकलेगी, ठीक है सर। तो यहां बेटा अपन लिखते हैं माइनस का एटीन वी स्क्वायर, माइनस का एटीन वी स्क्वायर और आर की पावर बेटा माइनस थ्री है ना, आर की पावर माइनस थ्री है, तो अपन आर की पावर माइनस थ्री को नीचे लिख लेते हैं, आर की पावर थ्री ऐसा हो जाएगा नीचे जाके, ठीक है। तो और plus four pi r square r cube, plus four pi Plus four pi square r cube, pi square r cube बराबर जीरो। डन है सर, बिल्कुल डन है, बिल्कुल डन है, बिल्कुल डन है। इतने पार्ट को वहां ले जाओ तो बेटा ये आ जाएगा four pi square r cube is equal to, ये पूरा पॉजिटिव हो जाएगा eighteen v square upon r cube. Done है सर, हाँ। ये आर क्यूब बेटा यहां आ जाएगा तो इट विल बी आर की पावर सिक्स, फोर पाई को वहां भेजो तो बेटा eighteen v square upon four pi square, sir ये आ जाएगा, ठीक है। जल्दी से देख लो बेटा, फिर अपन आगे चलते हैं। अच्छा ये आर क्यूब के पास ये आर क्यूब आएगा ना तो आर की पावर सिक्स हो जाएगा, कंफ्यूज मत होना मल्टीप्लाई होके, ठीक है, डन सर। बेटा इसके बाद अपन क्या करेंगे, अब आर की वैल्यू आर की पावर सिक्स देख के डर बच जाना, आर की पावर सिक्स देख के बच्चे डर जाते हैं, डरना नहीं है, डरना मना है। हाँ एक काम कर सकते हैं, इसको सिंपल कर सकते हैं, टू नाइन जा टू टू जा, ठीक है। तो बेसिकली हमारा आर की पावर सिक्स क्या आया बेटा, nine v square upon two pi square. अब सबसे पहली बात यह समझो कि आर की पावर सिक्स देख के अपन को डरना नहीं है। आर की पावर सिक्स को कैसे सॉल्व करना है सर, आर की छह वैल्यूज आएंगी क्या? नहीं बेटा सुन तो लो, आर की पावर सिक्स को अपन ऐसे कर सकते हैं सर, आर आर क्यूब का स्क्वायर, हाँ ऐसे लिख सकते हैं सर, सही बात है, थ्री टू सिक्स बिल्कुल सही है, इज इक्वल टू बेटा nine v square upon two pi square, बिल्कुल सही बात है सर। अब इसके स्क्वायर हटाएंगे तो ये अंडर रूट में चला जाएगा, प्लस माइनस अंडर रूट, ठीक है सर, सही बात है, बिल्कुल सही कर रहे हो सर आप, है ना। तो अपन यही काम आगे करेंगे सर, क्या करेंगे सर जी, यहां अपन लिखेंगे r cube is equal to, जैसे स्क्वायर हटाइए plus minus under root nine v square upon two pi square. बेटा लेकिन एक बात ध्यान रखना, क्या आर रेडियस खुद एक पॉजिटिव चीज होती है, रेडियस का क्यूब करोगे तो पॉजिटिव आएगा, आर रेडियस, रेडियस एक पॉजिटिव चीज है, positive into positive into positive positive, तो अगर ये आर क्यूब पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव होगा ना, तो माइनस तो आएगा नहीं, सही बात है, तो इसको हटा देंगे बेटा, ये प्लस का ही रहेगा। तो ये बेटा क्या देगा आपको, नाइन बाहर आ जाएगा, थ्री वी स्क्वायर वी बाहर आ जाएगा, रूट के अंदर टू फंस जाएगा, पाई स्क्वायर तो पाई बाहर आ जाएगा। ये जो आई ना बेटा, ये आर क्यूब की वैल्यू आई three v upon under root two pi. R से क्यूब हटेगा तो क्या होगा सर, आर से क्यूब हटेगा तो इसकी पावर वन अपॉन टू आ जाएगी, थ्री वी अपॉन बेटा under root two into pi, इसकी पावर क्या आ जाएगी सर, क्यूब हटेगा तो वन बाय थ्री। ये आर की वैल्यू आ गई और इसको हम क्या बोलेंगे दोस्त, इसको हम बोलेंगे क्रिटिकल पॉइंट। क्या बोलेंगे, क्रिटिकल पॉइंट, जैसे सीपी यानी कि क्रिटिकल पॉइंट। आगे चलते हैं सर, नेक्स्ट स्टेप नंबर थ्री क्या होता है सर, स्टेप नंबर थ्री होता है, ध्यान से सुनोगे समझ में आएगा। स्टेप नंबर थ्री होता है एफ डबल डैश एक्स निकालो। सर क्या f double dash x, x तो है नहीं है तो एफ डबल डैश आर निकालना पड़ेगा। सर किससे आएगा, एफ डैश आर से आएगा। एफ डैश आर क्या है भैया, एफ डैश आर यानी वही d z upon d r. Sir ये क्या है जल्दी से देख लेते हैं, d z upon d r sir हमारा पीछे आया था, देख लेते हैं। एफ डैश आर या d z upon d r ये है एटीन वी स्क्वायर आर की पावर माइनस थ्री, ठीक है, माइनस एटीन, ठीक है सर, वी स्क्वायर वी की power r, v square r की पावर माइनस थ्री, ठीक है, आर की पावर माइनस थ्री प्लस, ठीक है सर, फिर क्या है, plus four pi square r cube, four pi square r cube. Done है सर, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं, ठीक है, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। देखना अब सर इसको फिर से डिफरेंशिएट करना पड़ेगा with respect to r, differentiate with respect to r, ठीक है, आर के रिस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएट करेंगे तो इसके पीछे लग जाएगा डी बाई डी आर बेटा किसका, एफ डैश आर का। सर इसके पीछे भी लगा दो अगर लगाना हो तो, डी बाई डी आर किसका बेटा, d z by d r का। मैंने यहां लगाना बेटा, इन दोनों के बीच में प्लस है तो इसका मतलब दोनों में अलग अलग लग जाएगा। डी बाई डी आर किसका बेटा, माइनस का एटीन वी स्क्वायर आर की power minus three, okay done, plus लगाया, फिर लगेगा डी बाई डी आर इसके साथ बेटा, d by d r four pi square r cube. Done है, हाँ सर डन है। आगे देखते हैं, जल्दी चले चलो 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 सर जी, 18 और वी स्क्वायर ये कांस्टेंट है, वी बेटा वॉल्यूम, वॉल्यूम कांस्टेंट है, अपन ने स्टार्टिंग में पढ़ा था, तो 18 पहले इसको देख लेते हैं, ये हो जाएगा बेटा एफ डबल डैश आर, ठीक है, है ना, ये हो जाएगा d two z upon d x d r square, ठीक है, डी आर स्क्वायर, ठीक है, इज इक्वल टू बेटा 18 माइनस का 18 वी स्क्वायर पीछे आ जाएगा क्योंकि कांस्टेंट है भाई वो, डी अपॉन डी आर किसका चलेगा बेटा, डी अपॉन डी आर चलेगा बेटा आर की पावर माइनस थ्री का, तो ये आ जाएगा बेटा माइनस थ्री इंटू आर की पावर माइनस फोर, मैं बताऊंगा कैसे आएगा, प्लस बेटा फोर पाई स्क्वायर ये कांस्टेंट है पीछे आ जाएगा, क्या बचेगा d by d r r cube, d by d r किसका बचेगा बेटा जी, आर क्यूब. चलो सर, तो मेन अपन को इनके डिफरेंशिएशन या डेरिवेटिव्स निकालने, चलो आओ चलते हैं बेटा। ये आएगा डी बाई डी आर, ध्यान से सुनो, d by d r r की पावर एन वाले फॉर्मूले से, जो होगा एन आर की power n minus one, x वाले से ही निकाला है, माइनस थ्री है बेटा, इसकी जगह माइनस थ्री है तो यहां माइनस थ्री आएगा, माइनस थ्री माइनस वन यानी कि माइनस फोर आएगा, ये आएगा बेटा, समझ रहे हो? हाँ सर, तो इसकी जगह आ गया बेटा माइनस का एटीन वी स्क्वायर इंटू इसकी जगह आ गया माइनस का three r raise to the power minus four bracket close plus four pi square as it is, ठीक है सर, एज इट इज लिख दिया। इसका सॉल्व करेंगे, ये थ्री है बेटा, यहां थ्री है तो three, three minus one two, three r की पावर थ्री आर स्क्वायर, तो ये आ जाएगा बेटा थ्री आर स्क्वायर. डन है? हाँ सर डन है। So this is nothing but f double dash r जो हमें चाहिए था। तो बेटा माइनस माइनस प्लस, तो ये प्लस एटीन थ्री जा एटीन थर्टी से एटीन थ्री fifty four, fifty four r v square और आर की पावर फोर है तो बेटा नीचे लिखेंगे आर की पावर माइनस फोर को प्लस बना के सर प्लस फोर थ्री जा twelve r pi square r square.
ये आया बेटा हमारा एफ डबल डैश आर। और एफ डबल डैश आर आने के बाद हमारे पास क्या है, लास्ट स्टेप, स्टेप नंबर फोर आप कह सकते हो बेटा, वो है कि हमें हमारे, हमें हमारे क्रिटिकल पॉइंट को एफ डबल डैश एक्स में या एफ डबल डैश आर में रखना पड़ेगा। तो सर हमारा स्टेप नंबर चार क्या है दोस्त, स्टेप नंबर चार है क्रिटिकल पॉइंट ये है सर, ठीक है। तो ये putting r is equal to बेटा r is equal to three v, ठीक है, upon root two pi, upon root two pi इसकी होल पावर बेटा वन अपॉन थ्री, ये क्रिटिकल पॉइंट आया था, कहां रखना है बेटा, in f double dash r, इसमें रखना है आर की जगह। देखो आर ये है, आर ये है, तो आर की जगह अपन को रखना है, मतलब रखना है, और देखना है पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव। वैसे पॉजिटिव ही आएगा क्योंकि हमें मिनिमम चाहिए ना, मिनिमम चाहिए ना, हाँ लीस्ट चाहिए ना हमें, तो बेटा पॉजिटिव आएगा, ये पॉजिटिव आएगा इसको सॉल्व करने के बाद। चलो सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने पड़ेगी, थोड़ा सा यार स्पेस बनाना पड़ेगा मुझे, एक सेकंड रुको, just give me a minute, ठीक है। इसको थोड़ा पीछे करते हैं, स्पेस बनाने का काम सबसे ज्यादा डरावना होता है, सबसे ज्यादा, ठीक है। इसको भी अपन थोड़ा सा इधर ही कर देते हैं, चलो सर, ठीक है, नीचे ही कर देते हैं एडजस्ट, ठीक है। उसके बाद अपन थर्ड स्टेप उठाते हैं। थर्ड स्टेप यहाँ से टुकड़े टुकड़े करके, पीसेस करके इसको अकोमोडेट करना पड़ता है, ठीक है सर, ठीक है। ये रख लिया, इसको अब ऊपर फेंक देंगे कि भाई तू जा, थोड़ा सा मुझे स्पेस दे, ठीक है। इसको ऊपर कर दिया और ये अपन ने यहाँ थोड़ा सा, थोड़ा सा स्पेस ही मिल पाया यार, चलो कोई नहीं, जितना मिला उतना सही, ठीक है। तो यहां लिखते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना जी sir. F double dash R, R यहां नहीं लिख रहा हूं मैं, ठीक है, आर, ठीक है, is equal to 54, yes sir 54, v square, yes sir v square upon r की पावर फोर, ये आर है, three v upon under root two pi, ठीक है, इसकी पावर बेटा वन अपॉन थ्री, ये आर है, ये आर है, उसकी पावर फोर, तो सर हमने इसकी होल पावर फोर लगानी पड़ेगी। डन है सर, बिल्कुल डन है, ठीक है। Plus plus twelve pi square, twelve pi square बेटा आर स्क्वायर, आर ये है बेटा, ये है आर, ठीक है, इसका स्क्वायर करेंगे, three v upon root two pi, ठीक है, इसका होल पावर वन अपॉन थ्री है, ये आर है, और सर इसका स्क्वायर करना है तो अपन को इसका स्क्वायर लिखना पड़ेगा, ठीक है। यहां लगाते हैं सर इसका ब्रैकेट और इसका अपन लिख देते हैं सर स्क्वायर। डन है क्या? हाँ सर बिल्कुल डन है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। आओ बच्चों शुरू करते हैं इसका कैलकुलेशन। अब इसका कैलकुलेशन बड़ा तमीज से करना पड़ेगा हमें, पूरी शिद्दत के साथ, पूरे होश और हवास में, ठीक।
हम्म देखो ये कर रहा है अपन, सुनना ध्यान से, सही लिखा था यार मैंने। इसको अपन लाते हैं नीचे, इसको अपन यहां लाते हैं, ठीक है, डन सर। बस इसमें एक चीज करेंगे अपन, क्या, अच्छा ध्यान रखना, ये जो चीज है ना, ये ये अगर आपने इस पे पावर सिक्स लगाया और इस पे होल पावर सिक्स लगा दिया तो यही आने वाला है, nine V square upon two pi R, two pi square ही आएगा, करके देख लेना, ठीक है। अपन क्या करेंगे, आर की पावर सिक्स में is equal to nine upon two pi square, ठीक है, वी स्क्वायर, वॉल्यूम स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो वॉल्यूम स्क्वायर क्या आएगा, वी स्क्वायर करोगे तो वन का वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर सर नाइन, ठीक है, पाई का स्क्वायर सर पाई स्क्वायर, ठीक है, आर स्क्वायर का स्क्वायर बेटा आर की पावर फोर, एच स्क्वायर बेटा एच स्क्वायर, ठीक है सर, काटा पीटी करो। मैंने क्या करा, वॉल्यूम स्क्वायर बेटा इसका स्क्वायर मैंने यहां से कर दिया, नाइन से नाइन कट गया, पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर कट गया सर, ठीक है। क्या बचा बेटा हमारे पास, हमारे पास बचा, लिख लो जरा यहां पर, आर की पावर सिक्स, ठीक है, यहां आर, आर की पावर फोर है, अपॉन में आ जाएगा आर की power four is equal to, ठीक है सर, यहां से टू बचा और एच स्क्वायर, तो एच स्क्वायर अपॉन टू बचा, ठीक है सर। आर की पावर सिक्स अपॉन आर की पावर फोर बेटा आर की पावर टू देगा और टू को इधर भेज देंगे, ठीक है, is equal to H square. H से स्क्वायर हटाएंगे तो बेटा क्या आएगा, एच से स्क्वायर हटाएंगे तो ये अंडर रूट में टू आर स्क्वायर आएगा, प्लस का ही रहने देना, प्लस माइनस मत लगा देना बेटा, है ना, अंडर रूट में आ जाएगा, आर तो बाहर निकले आएगा, तो एच इज इक्वल टू कितना आएगा बेटा, रूट टू इंटू आर. यही हमें प्रूव करना था, यही हमें प्रूव करना था, H is equal to root two R, ठीक है। तमीज से देखना, आर की ये वो वैल्यू आई बेटा जिधर, ध्यान से सुनो, जिस पर curved surface area of given cone will be minimum, of given नहीं, curved surface area of cone लिख देंगे बस, गिवन नहीं, of cone will be minimum, is is minimum, ठीक है, मिनिमम रहने वाला है इस पॉइंट पर। बेटा ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, मैं शुरू से दिखा दे रहा हूं। पहले ये पूरी की पूरी भैया स्लाइड भर दी अपन ने, फिर उसके बाद बेटा अपन ने ये पूरी की पूरी स्लाइड भर दी, एंड फाइनली देखो first point, second point, third point, fourth point के बाद अपन ने निकाल लिया, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। चलो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 25 पे चलते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 25 बेटा पढ़ लो, one of the most important question it is. बेटा यहां 25 क्वेश्चन जो है ना 25, show that the semi vertical angle of the cone of maximum volume and of given slant height is tan inverse root two. मेरी बात सुनो ध्यान से जी सर। देखो बच्चा, सबसे पहले तो तुम गिवन पर पकड़ लो, गिवन क्या गिवन है सर, स्लैंट हाइट गिवन है। अब स्लैंट हाइट अपन को गिवन है तो स्लैंट हाइट क्या हो गई बेटा, स्लैंट हाइट हो गई कांस्टेंट फिक्स्ड, ठीक है सर। स्लैंट हाइट को एल से डिनोट करते हैं। आओ चलो पहले कोन बनाते हैं इसमें, ठीक है सर जी, कोन बनाओ तो भैया बना लिया अपन ने बढ़िया सा क्यूट सा कोन।
ठीक है, दिस इज अ कोन जो हमने बना लिया है, ठीक है सर, इसको बंद कर देंगे। अब इस कोन में ध्यान से सुनना, जो स्लैंट हाइट है ना वो हमें गिवन है, ठीक है। स्लैंट हाइट क्या होती है बेटा? स्लैंट हाइट ये होती है बेटा, ये फिसल पट्टी वाली इंक्लाइंड है ना, इंक्लाइंड हाइट, ये this is called as slant height. तो सर ये जो है ना, इसको मैं ऐसे जिगजैग लाइन से बना रहा हूं, यहां से लेकर यहां तक दिस पार्ट इज फिक्स्ड, तो हमने यहां पर स्लैंट हाइट एल और ब्रैकेट में लिख दिया भैया फिक्स्ड। फिक्स्ड का मतलब आपको पता है क्या होता है? फिक्स का मतलब, फिक्स का मतलब होता है सर जी कांस्टेंट, गिवन है ये, और जो चीज गिवन है वो फिक्स्ड है भैया, ठीक है sir. Next, show that the semi vertical angle of the cone. भैया सुनो, पहले तो वर्टिकल एंगल क्या होता है? वर्टिकल एंगल ये होता है बच्चों, दिस इज वर्टिकल एंगल, ठीक है, ये वर्टिकल एंगल है। सेमी का मतलब होता है इसका आधा, सेमी का मतलब है आधा, तो वर्टिकल एंगल का आधा बनाना है हमें। चलो सर अभी बना लेंगे, कोई बात नहीं है। देखो देखो दोस्त, यहां अपन ने क्या करा, यहां अपन ने व्हाइट कलर की डॉट बनाई और अपन ने ये जोड़ दिया, यहां अपन ने रेडियस को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। और अब अपन यहां क्या बना रहे हैं, semi vertical angle. Semi vertical angle ये बनेगा, देखो ये पूरा एंगल है वर्टिकल एंगल, ये जो एंगल है ना sir, this is semi vertical angle. क्या है बच्चा? This is semi vertical angle, और इसको हमने थीटा मान लिया, लेट दिस बी थीटा, ठीक है। तो इसके बारे में बात करनी है, वो ये कह रहे हैं कि सेमी वर्टिकल एंगल जो है ना वो है टेन इनवर्स रूट टू। तो हमें क्या प्रूव करना है? टू प्रूव, टू प्रूव, ठीक है सर जी, क्या प्रूव करना है सर? हमें प्रूव करना है theta is equal to tan inverse, tan inverse root two. Sir हमें ये प्रूव करना है, ठीक है। इतना क्लियर है, समझ गए क्वेश्चन? हाँ सर समझ गए। अब बात करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, शुरू कैसे करनी है। देखो सब कुछ बिल्कुल जनरल होगा, बिल्कुल नॉर्मल होगा, हर एक चीज नॉर्मली करी जाएगी, बस आपको डराने के लिए इन्होंने theta is equal to tan inverse two दे दिया प्रूफ करने को। देखो बच्चों, इस कोन की क्या है सर, इस कोन की ये क्या है, रेडियस, ठीक है, कुछ भी हो सकती है, हमें नहीं पता ये क्या है, कोन की हाइट कुछ भी हो सकती है, वेरिएबल है सर, फिक्स नहीं है ये दोनों चीजें, ठीक है, done. Show that the semi vertical angle of the cone of the maximum volume, भैया कोन का वॉल्यूम क्या है, मैक्स, तो जिस चीज को मैक्सिमम रखना है या मिनिमम पहले वो लिख लेते हैं। वॉल्यूम ऑफ कोन हमें क्या रखना है, मैक्सिमम, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है बच्चा, one upon three pi R square H. Sir जी ये होता है वॉल्यूम ऑफ कोन, ठीक है, और यही हमें मैक्सिमम रखना है। तो जो चीज हमें मैक्सिमम रखनी है ना बच्चा, जैसे ये चीज हमें मैक्सिमम रखनी है ना, तो इसको सिंगल वेरिएबल में आपको लिखना पड़ेगा। सिंगल वेरिएबल मतलब सर आपको ये सिंगल वेरिएबल, देखो जैसे आर और एच दोनों चीजें हैं, हाँ सर, आपको या तो आर हटाना पड़ेगा या एच हटाना पड़ेगा, मतलब पाई तो कांस्टेंट है, वन अपॉन थ्री कांस्टेंट है, या तो पूरा ये आर में कर दो या पूरा ये एच में कर दो, कोई एक वेरिएबल लेकर आओ, क्योंकि जो चीज मैक्सिमम या मिनिमम रखना होती है उसका एक सिंगल वेरिएबल में होना जरूरी है।
अब हमें पता है कि यहां पर जो स्लेंट हाइट है वो ऐसे भी लिखी जा सकती है, slant height L square is equal to R square plus H square. Clear है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर। यहां से काम करते हैं, आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ये क्या आएगा बेटा, L square minus H square is equal to बच्चा आर स्क्वायर. अब समझना, आर स्क्वायर की value L square minus H square मैंने यहां रख दी वन अपॉन थ्री, ठीक है सर, पाई, ठीक है सर, आर स्क्वायर की जगह मैंने लिख दिया बेटा L square minus H square, ठीक है सर, ब्रैकेट क्लोज और एच। अब सुनो तो मैं बताता हूं, वन अपॉन थ्री एक नंबर है, कांस्टेंट है, पाई बेटा twenty two upon seven constant है, ठीक है बेटा, एल, एल स्क्वायर, एल क्या है, फिक्स्ड है सर, गिवन है, एल फिक्स्ड है, गिवन है, मतलब ये भी कांस्टेंट है, मैंने बोला ना ये भी कांस्टेंट है। एच सर जी, एच एक वेरिएबल है, एच एक वेरिएबल है, इसका मतलब ये पूरा का पूरा किस वेरिएबल में है, एच वेरिएबल में, ठीक है, H is height, height is variable. तो सर जी ये हमें वॉल्यूम मिल गया और वॉल्यूम को हमने वी से डिनोट कर दिया, this is volume of cone, ठीक है। क्या है सर जी, ये अपना वॉल्यूम ऑफ कोन, जिसको अपन ने कैपिटल वी से डिनोट कर दिया, ठीक है, डन सर। हाँ भाई अब क्या करना है सर, अब क्या करें, हो गया भाई, अब तो स्टेप फॉलो करो। स्टेप नंबर वन क्या है, भूल गए क्या? स्टेप नंबर वन है बेटा, अब तो स्टेप स्टेप खेलेंगे अपन, ठीक है, अब स्टेप स्टेप खेलते हैं सर। स्टेप नंबर वन है कि हमारा जो v है, इस ये किसके टर्म्स में, h के टर्म्स में, तो इसको अपन लेट कर लेते हैं f of h, f x भी बोल सकते थे, x है ही नहीं उसमें तो h है, तो f h, f h is equal to v is equal to one by three, ठीक है सर, पाई, ठीक है सर, h, ठीक है sir, bracket L square minus H square. Done है सर? हाँ सर डन है। बेटर होगा कि इसको और ओपन करके खोल ले, ठीक है, तो और आसान हो जाएंगी चीजें, ठीक है सर। तो v is equal to मैं लिख लेता हूं one upon three pi h into L square, ठीक है, pi h into L square minus one upon three pi h into h square h cube, ठीक है, ये हो गया हमारा सर क्या, f of h, this is f of h. अब इसको अपन करते हैं डिफरेंशिएट, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एच, क्योंकि एच में चल रहा है, तो सर डिफरेंशिएट या differentiating both sides with respect to h, h के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, d by d h of f of h, ठीक है, इक्वल v के पीछे भी d बाई डी एच लगा दो, d by d h v is equal to, ठीक है, अब ये दो टर्म्स हैं तो दोनों पे d बाई डी एच लग जाएगा, d बाई डी एच, ठीक है sir, one by three pi h L square, right, ये सर माइनस बेटा d बाई डी एच, यहां पर भी d बाई डी एच आ जाएगा, one by three pi h cube. Done sir, कोई दिक्कत नो दिक्कत सर। ये हो जाएगा अपना एफ डैश एच, क्या हो जाएगा एफ डैश एच, ठीक है सर, इक्वल ये अपना d v upon d h ही रहेगा, है ना, d v upon d h equal इसको सॉल्व करता हूं मैं साइड में, ध्यान से सुनना जी sir. D by D H, ठीक है, अब यहां पर एच के हिसाब से काम चलेगा, एच के हिसाब से, तो वन अपॉन थ्री पाई और एल स्क्वायर तीनों बेटा क्या है, कांस्टेंट है, तो बेटा वन अपॉन थ्री पाई और एल स्क्वायर ये तीनों क्या हो गए सर, पीछे आ गए। वन अपॉन थ्री पाई और एल स्क्वायर ये तीनों डी बाई डी एच के पीछे आ गए, कोएफिशिएंट है, बचा सर एच, तो एच लिख देते हैं और d h upon d h cancel हो जाएगा, ये बचेगा। समझ गए ये सर। तो इसकी जगह क्या आएगा बेटा, one upon three pi L square. Clear है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं सर, इसको इरेज करते हैं सर, इसकी बात करते हैं अब, ठीक है, minus d upon d h, ठीक है sir, d by d h one upon three pi बेटा ये क्या है, कांस्टेंट है, कोएफिशिएंट बन जाएगा, वन अपॉन थ्री पाई पीछे पहुंच जाएगा, ठीक है सर। बचा क्या बेटा, एच क्यूब, तो यहां लिखते हैं एच क्यूब। ये पार्ट हमें सॉल्व करना है। D by d x, x की पावर एन, याद करो d by d x, d by d x, x की पावर एन क्या होता है सर, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। यहां एच है बस और कुछ नहीं है, d by d h है, एच एक्स की जगह एच कर दो, d by d h, h की पावर एन, तो ये क्या होगा, एन इंटू एच की power n minus one. H की पावर थ्री है, ये थ्री है बेटा, तो ये क्या हो जाएगा three, three minus one two, तो थ्री एच की पावर टू, तो ये आएगा बेटा थ्री एच स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या आएगा इतना, three h square, three h square, और ये पाई की जगह पाई, वन अपॉन थ्री की जगह वन अपॉन थ्री कट गया, पाई एच स्क्वायर आया। क्या आया बेटा, पाई एच स्क्वायर। डन है क्या? हाँ सर बिल्कुल डन है। साइड में मैंने आपको एक एक पॉइंट, एक एक स्टेप, एक एक चीज क्लियर कर दी है, करा दी है भैया कॉर्नर में, ठीक है, डन। तो यहां पर हमारा पहला स्टेप हो गया, यानी डिफरेंशिएट करो अपने उस आ, आप कह सकते हो एक्सप्रेशन को जिसमें आपने लिख रखा है, ठीक है। तो एक्सप्रेशन को अपन ने डिफरेंशिएट कर दिया, ये कॉर्नर में अपन ले आए, ठीक है। This was our step number one. Step number two क्या है सर? स्टेप नंबर टू, जैसे ये वन लिखा है ना, हाँ सर, स्टेप नंबर टू है हमारा, अपन ने जो एफ डैश एक्स निकाला या एफ डैश एच निकाला, not f dash x, f dash h जो निकाला सर, उसको क्या करना है हमें सर, उसको हमें इक्वल टू जीरो रख के क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने हैं। ये है हमारा एफ डैश एच, ठीक है सर। तो एफ डैश एच या फिर अपन कह सकते हैं d v by d h, इसको हमें इक्वल टू जीरो रखना है और सॉल्व करना है सर किसकी वैल्यू, एच की वैल्यू निकालो, एच में चल रहा है ना सब, ठीक है सर, तो एच की वैल्यू निकालते हैं। ये रहा बेटा one upon three pi L, ठीक है, इसकी वैल्यू रख देते हैं one upon three pi L square minus Pi h square is equal to zero, ठीक है। एच की निकालना तो उसको वहां भेजेंगे, one upon three pi L square is equal to ये प्लस का पाई एच स्क्वायर हो जाएगा, दोनों तरफ पाई है, पाई से पाई कट जाएगा बेटा, we will cancel it out. हमें एच की वैल्यू चाहिए तो एच से स्क्वायर हटाएंगे तो बेटा ये अंडर रूट में चला जाएगा, under root L square upon three, under root L square upon three, L square upon three, plus minus नहीं लिखना क्योंकि हाइट है, हाइट पॉजिटिव ही रहेगी, ठीक है। तो एल बाहर आ जाएगा बेटा और अंडर में क्या बचेगा, नीचे बचेगा अंडर रूट थ्री। तो ये क्या आ गया बेटा, ये आ गया हमारा point of critical, critical point आ गया, पॉइंट ऑफ क्रिटिकल नहीं, ये क्रिटिकल पॉइंट आ गया। लिख देते हैं sir, critical point is, critical point is h is equal to L by root three. Done. कोई दिक्कत यहां तक? नो सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां क्रिटिकल पॉइंट हमने सर जी निकाल लिया है, इसको भी अपन थोड़ा अकोमोडेट कर देते हैं कि तुम भाई यहां कॉर्नर में जाओ, थोड़ा स्पेस दे दो हमको, ठीक है। डन? यस सर, कैसी बात कर रहे हो आप, डन डन डन। हाँ भाई तुम भी इधर आओ कॉर्नर में, ठीक है। तो क्रिटिकल पॉइंट अपना आ गया सर। अब क्या करेंगे, स्टेप नंबर थ्री पे चलेंगे सर। स्टेप नंबर थ्री क्या है बेटा, देख लो, सामने से हट जाऊं तो देख लो आप थोड़ा सा, ठीक है। डन सर, देख लो बेटा, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया? हाँ सर। पढ़ लिया? हाँ सर। चलो तो अब थर्ड स्टेप क्या कहता है कि आपने जो एफ डैश एच निकाला इसको फिर से डिफरेंशिएट करो, एफ डबल डैश एच निकालो, एफ डैश एच या फिर हमारा d v by d h जो है, क्या है वो सर, ये है one by three pi L square minus pi h square, ठीक है। इसको दोबारा डिफरेंशिएट करो, एफ डबल डैश एच निकालना है। एक बार मैं क्रॉस चेक कर लूं, वन अपॉन थ्री पाई, ठीक है, आर स्क्वायर की जगह L square minus h square आ गया, ठीक है, वहां से ले आए अपन वैल्यू, यहां रख दी, one upon three pi h L square, one upon three pi h cube, ठीक है, इसको डिफरेंशिएट किया तो, तो ये एच के बेसिस पे करेंगे ना, one upon three pi L square आएगा, ठीक है, one upon three pi L square, और ये आएगा one upon three pi three h square, three से थ्री कैंसिल, माइनस का पाई एच स्क्वायर, सही है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे चलते हैं सर। यहां लिखते हैं अपन differentiating with respect to h again, differentiating both side with respect to, with respect to h, ठीक है, अगेन दोबारा से करते हैं तो डी बाई डी एच आ जाएगा सर, कहां आ जाएगा बेटा, एफ डैश एच के पीछे, है ना, इसमें भी आ जाएगा डी बाई डी एच किसके पीछे sir, D V by D H के पीछे, D V by D H के पीछे। और ये दोनों माइनस लगे हुए हैं तो इधर अलग अलग आएगा, डी बाई डी एच बेटा one upon three pi L square, ठीक है sir, minus D by D H बेटा, डी बाई डी एच बेटा किसका, पाई एच स्क्वायर, ठीक है, pi h square, done sir. बेटा ध्यान से सुनना, ये हो जाएगा एफ डबल डैश एच, ठीक है sir, F double dash H हो गया, डन। ये तो अपना D two V, D two V upon D H square हो जाएगा, डन सर, इक्वल। बेटा ध्यान से सुनना, बहुत अच्छे से सुनना, वन अपॉन थ्री पाई और एल स्क्वायर, यार तीनों कांस्टेंट है तो पूरा का पूरा कांस्टेंट है। वन अपॉन थ्री एक कांस्टेंट नंबर है, पाई कांस्टेंट है twenty two upon seven, L, L अपन को फिक्स दिया गया कांस्टेंट है, ये तो पूरा कांस्टेंट है। तो कांस्टेंट वाली चीज का D by D H, D by D X यानी डेरिवेटिव क्या होगा सर, जीरो माइनस, ठीक है सर, पाई बेटा कोएफिशिएंट है पीछे आ जाएगा तो पाई अपन ने लिख दिया, फिर आएगा D by D H H square, D by D H of H square. और बेटा इसको अच्छे से सॉल्व करेंगे तो इसका क्या मिलेगा अपन को, टू एच मिलेगा, इसका, इसका टू एच मिलेगा, क्या मिलेगा, टू एच। तो F double dash H is equal to हमें क्या मिला, ये minus two pi H, two H आएगा, ये two H into pi, two pi H है ना, तो ये आ गया sir F double dash H. कोई दिक्कत, नो दिक्कत सर, ठीक है, एफ डबल डैश एच आ गया। स्टेप नंबर फोर क्या होता है सर, स्टेप नंबर फोर होता है हमें हमारे एफ डबल डैश एक्स यानी एफ डबल डैश एच में हमें रखना पड़ता है क्रिटिकल पॉइंट। तो क्रिटिकल पॉइंट क्या है बेटा, क्रिटिकल पॉइंट है एच इज इक्वल टू कितना है sir, H is equal to है L upon root three, L upon root three, ठीक है, कहां रखना है, in F double dash H. चलो सर रखते हैं, ठीक है, done. F double dash H की जगह बेटा वन अपॉन वन नहीं, L upon root three, L upon root three, ठीक है सर, is equal to H की जगह एल अपॉन रूट थ्री, ठीक है, माइनस टू पाई एच की जगह L upon root three. Okay, now the thing is, ध्यान से सुनना, एल, एल लेंथ है, स्लैंट, सॉरी एल स्लैंट है, स्लैंट हाइट फिक्स होगी भाई, पॉजिटिव ही तो होगी, नेगेटिव तो होगी नहीं, ठीक है सर। ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, पाई पॉजिटिव, टू पॉजिटिव, एक माइनस लग गया तो यार ये तो पूरा नेगेटिव हो गया। तो ये क्या है सर जी, ये तो नेगेटिव आया। और बेटा अगर ये नेगेटिव आया तो हमें पॉइंट ऑफ मिनिमा नहीं मैक्सिमा मिल गया। H is equal to, therefore H is equal to L upon root three क्या है बेटा, is point of maxima, point of maxima. ये अभी खत्म नहीं हुआ, अभी क्वेश्चन, क्वेश्चन अभी आधे से ज्यादा सॉल्व हो गया, मैक्सिमा ये हो गया सर। मतलब h की जगह L अपॉन रूट थ्री अगर हमने रख दिया, सॉल्व कर दिया, तो हमें वॉल्यूम मैक्सिमम मिलने वाला है। क्या मिलने वाला है भैया, वॉल्यूम हमको मैक्स मिलेगा, मैक्स बोले तो मैक्सिमम, ठीक है सर। अब हमें क्या शो करना है, ध्यान से सुनना, मैं फिर बोल रहा हूं बेटा, द थिंग इज आपको बहुत ध्यान से सुनना पड़ेगा।
हमें यहां पर बात थीटा की करनी है, ठीक है। रुक जाओ अभी एक सेकंड रुको, ठीक है सर। एच की वैल्यू क्या आई, अपन ट्रायंगल बनाते हैं यार, ठीक है। अपन एक बढ़िया सा क्यूट सा ट्रायंगल बनाते हैं, ये वाला सर, ये ट्रायंगल बनाया हमने, ठीक है, डन। ट्रायंगल आ गया, रेडी है सर, ठीक है। ट्रायंगल में अपन ने डॉट्स बना दिए सर, ये इसके एंडिंग पॉइंट्स हैं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा जी सर। बेटा ये हो गया अपना थीटा, ठीक है, दिस इज थीटा. ये बेटा अपना एल है, ठीक है, इसको एल लिखते हैं। ये क्या है सर, ये हाइट है H, height L upon root three आया, ठीक है, एल अपॉन रूट थ्री लिखते हैं, L upon root three, done है। हाँ सर डन है। आर, अब आर को भी अगर हम एल में कर लें कन्वर्ट तो मजा आ जाए यार। आर को भी एल में कन्वर्ट कर लें, क्योंकि ये भी एल हो गया, इसमें भी ये भी एल में हो गया, ये भी एल में हो जाए तो मजा आ जाएगा सर। कैसे करेंगे एल में कन्वर्ट, देखो बताता हूं। आर को एल में कन्वर्ट करने का एक विधि है, इस, इससे करेंगे अपन, देखना सर। एल स्क्वायर की जगह L square minus H square, H की वैल्यू हम ले आए एल अपॉन रूट थ्री, तो सर जी यहां अपन एच की जगह लिखेंगे एल अपॉन रूट थ्री और उसका स्क्वायर लगाएंगे is equal to R square. Done है सर, सॉल्व कर दो तो L square upon one minus L square upon three is equal to R square. Three LCM आएगा, three L square minus L square हो जाएगा, three L square minus L square upon three is equal to R square, ठीक है, इज इक्वल टू बेटा आर स्क्वायर. तो आर क्या मिला बेटा, आर स्क्वायर क्या मिला सर, आर स्क्वायर मिला, यहां लिख देता हूं मैं two L square, R square is equal to two L square upon three. तो आर क्या मिलेगा बेटा, आर मिलेगा अपन को अंडर रूट थ्री, ध्यान से सुनना बेटा, आर मिलेगा under root two upon three और एल स्क्वायर भी अंडर रूट में जाएगा जो बाहर आ जाएगा बेसिकली, है ना। थोड़ा सा इसको छोटा कर दूं मैं ताकि चीजें क्लियरली दिख पाए, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया अपना अंडर रूट एल, एल देखो ये पूरा का पूरा स्क्वायर रूट में जाएगा तो एल बाहर आ जाएगा क्योंकि एल स्क्वायर में है, है ना। और आर स्क्वायर, स्क्वायर हटेगा, प्लस माइनस मत लगाना, ये रेडियस, रेडियस कह रहा हूं यार, ये आर आया, हाँ रेडियस ही तो आया, ये आर आ गया। तो अब आर की जगह अपन ये नहीं लिखेंगे, अब आर की जगह आर नहीं लिखेंगे, अब आर की जगह क्या लिखेंगे सर हम, आर की जगह लिखेंगे बेटा root two upon root three L, है ना, ये लिखेंगे इसको root two upon root three L लिख सकते हैं। अब देखो आप सारी चीजें अपन ने किसमें कन्वर्ट कर ली सर, एल में कन्वर्ट कर ली। देखो स्लैंट हाइट भी एल है, हाइट भी एल अपॉन रूट थ्री है और ये भी root two upon root three L है, ठीक है। आप सुनते हैं ना जी सर, बढ़िया चीज बताता हूं तुमको, ठीक है बेटा। किसी भी थीटा, जैसे 90 डिग्री होगा ऑब्वियसली होगा सर, थीटा के सामने जिस एंगल के हिसाब से काम होगा उसके सामने क्या होती है बेटा, उसके सामने परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। मैं फिर बोल रहा हूं थीटा के सामने क्या होगा, परपेंडिकुलर। चाहो तो यहां नाम लिख लो ए this is B and this is C, ठीक है। तो ये हो गया बेटा अपना ए बी एंड सी। तो बेटा हमारे लिए बीसी क्या है, व्हाट इज बीसी? बीसी हमारे थीटा के हिसाब से बेटा क्या है, बीसी हमारे थीटा के हिसाब से हाइट है। कहां लिखूं यार, यहीं लिख देता हूं, ठीक है। तो perpendicular, sorry, according to theta, theta के हिसाब से परपेंडिकुलर क्या है सर, परपेंडिकुलर है थीटा के जस्ट सामने बीसी। क्या है बच्चों, बीसी इज परपेंडिकुलर। हाइपोटेन्यूज तो 90 के सामने है, हाइपोटेन्यूज बेटा अपना क्या है, एल, ठीक है, एल मतलब एसी, हाइपोटेन्यूज एसी है, ठीक है सर। परपेंडिकुलर अगर ये हो गई तो बेस हो गई ए बी, तो बेस हो गई बेटा क्या, बेस हो गई हमारी ए बी, ठीक है, डन सर। इनकी स्पेलिंग लिख देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। स्पेलिंग लिखने की यार स्पेस नहीं है, लेकिन एक सेकंड रुकना, ठीक है, डन, ठीक है, देखते जाना। परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज बेस, डन है, हाँ सर डन है। आगे चलते हैं। अब देखो टेन का काम करेंगे बेटा, टेन लगाएंगे यहां, टेन थीटा, टेन क्या होता है बेटा, टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस? परपेंडिकुलर है बीसी, है ना, परपेंडिकुलर है बेटा बीसी। कहां लिख लूं, यहां लिख लूं, यहां लिख रहा हूं मैं, ठीक है। Tan theta is equal to perpendicular क्या है सर, बीसी, और बीसी देखकर बताओ क्या है, बीसी है sir root two upon root three L, root two upon root three L, ठीक है सर, ये हो गया परपेंडिकुलर अपॉन बेस। बेटा बेस, बेस क्या है, base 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 A B, A B का मतलब है एल अपॉन रूट थ्री, है ना, इसको डिवाइड करना है L upon root three, side पे कर देते हैं, root two upon root three L, जल्दी से करते हैं sir, root two upon root three L, ठीक है sir, root two upon root three L, ये हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या है बेटा, बेस है हमारा L upon root three, L upon root three. बेटा देखो जल्दी से, यहां से रूट थ्री से रूट थ्री कट, एल से एल कट, रूट टू बचा। टेन थीटा क्या आया बेटा, टेन थीटा आया रूट टू, टेन थीटा आ गया बेटा रूट टू, थीटा क्या आया सर, थीटा आया टेन इनवर्स रूट टू। लो भाई हो गया कंप्लीट, यही हमें प्रूफ करना था, ये कंप्लीट हो गया बेटा। ये रहा स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, इसको क्लोज करते हैं, इसको क्लोज करते हैं, और ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26। चलो भाई, चलो भाई अब क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। देखो ये क्या कह रहा है, show that semi vertical angle of right circular cone of given surface area and maximum volume is. यहां पर सरफेस एरिया गिवन है, वॉल्यूम मैक्सिमम है, ठीक है, सरफेस एरिया गिवन है, वॉल्यूम मैक्सिमम है। यहां पर भी सरफेस, यहां स्लेंट हाइट गिवन थी, यहां स्लेंट हाइट गिवन थी और वॉल्यूम मैक्सिमम था। पूरा ये 25 क्वेश्चन की तरह इन्होंने 26 छाप दिया पूरा, बस वहां स्लेंट हाइट गिवन थी, यहां पर सरफेस एरिया गिवन है, समझ रहे हो? यस सर, पूरा का पूरा वही क्वेश्चन है सर। हम यहां पर बनाएंगे एक प्यारा सा क्यूट सा कोन, ठीक है सर, हमने कोन बनाया, कोन कंप्लीट करा सर नीचे, ठीक है, ठीक है, कोन भी कंप्लीट कर लिया।
ये बनाया सर जी, और ये हो गया इसका हाइट यानी एच, और, और ये बना दिया, ये रेडियस हो गया, ठीक है, डन। देखना दोस्त, दिस, दिस एंड दिस, ठीक है, डन सर। तो यहां पर ये हो गई बेटा हाइट, ठीक है सर, ये हो गया बेटा रेडियस ऑफ द कोन, ठीक है सर, सब वेरिएबल है। ये हो गई स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट की जरूरत है क्या? नहीं, स्लैंट हाइट की जरूरत नहीं है बेटा, नहीं स्लैंट हाइट की जरूरत पड़ेगी, स्लैंट हाइट हो गया ये, ठीक है, डन सर। तीनों क्या है? वेरिएबल है, तीनों वेरिएबल है। और यहां पर ये क्वेश्चन थोड़ा सा अपन को दिक्कत दे सकता है, अभी बताता हूं क्यों। गिवन क्या है बच्चों, गिवन मार्क करो सर, जो गिवन है ना वो सरफेस एरिया है। अच्छा कौन सा, कौन सा सरफेस एरिया? कर्व्ड के टोटल। जब भी सरफेस एरिया लिखा रहे ना तो टोटल सरफेस एरिया माना जाता है बच्चा, ठीक है। तो इसका मतलब हमें जो गिवन है सर वो है टीएसए। टीएसए मतलब total surface area, total surface area of cone. अब ये होता क्या है सर? सर हमें तो पता ही नहीं है ये क्या होता है, इसका फॉर्मूला ही नहीं पता। फॉर्मूला नहीं पता फिर तो दिक्कत है बेटा। फॉर्मूला होता है pi r bracket L plus R, ये होता है formula total surface area of cone, ठीक है, ये अपन को गिवन है। ओके सर, अच्छा टोटल सरफेस एरिया को क्या मैं ए मान लूं? हाँ सर ए मान लो। तो A is equal to pi R L plus pi R square लिख सकते हैं, ठीक है। नहीं समझे, पाई आर एल और पाई आर इंटू आर, तो पाई आर स्क्वायर तो लिख सकते हैं, सेम चीज है, बस उसको एक्सपेंड करके लिख ली, ठीक है। मैं फिर बता देना चाहता हूं, ये गिवन है, गिवन का मतलब ये फिक्स्ड है, फिक्स्ड का मतलब ये कांस्टेंट है। क्या है बच्चों? दिस इज कांस्टेंट, ध्यान रखना, ठीक है। कांस्टेंट है तो इससे डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जल्दी से कॉपी करो बेटा इसको, ठीक है, डन सर। अब देखो यहां पर हमसे कहा गया है कि वॉल्यूम को आपको मैक्सिमम रखना है, वॉल्यूम आपको मैक्सिमम रखना है, ठीक है सर। तो सुनते हैं ना जी सर। अब अगर हमें वॉल्यूम को मैक्सिमम रखना है तो वॉल्यूम को हम वी से डिनोट कर देते हैं, ठीक है। वी क्या है सर? वॉल्यूम, वॉल्यूम होता है बेटा कोन का one upon three pi R square into H, sir ये होता है वॉल्यूम, ठीक है भाई, क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। अब द थिंग इज हमें जो चीज मैक्सिमम या मिनिमम रखनी पड़ती है, as, as the concept says, आपको वॉल्यूम मैक्स रखना है, ठीक है। मैक्सिमम रखने का मतलब है आपको उस एक्सप्रेशन को सिंगल वेरिएबल में रखना पड़ेगा, मतलब वॉल्यूम का ये एक्सप्रेशन है, इसको सिंगल वेरिएबल में लाओ बेटा। आर इसमें एक वेरिएबल है, एच इसमें एक वेरिएबल है, दो वेरिएबल्स इसमें मौजूद हैं, हमें दोनों को चेंज करके एक वेरिएबल में लाना होगा, ये हमारा काम है। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल आ रही है सर, कोई दिक्कत नो दिक्कत सर, ठीक है। सुनते जाना जी सर। अब कैसे चेंज करें? या तो आर स्क्वायर को हटा के कुछ ऐसा लाओ कि एच आ जाए, या एच को हटा के कुछ ऐसा लाओ कि आर आ जाए, भाई ये काम कर सकते हैं, ठीक है। एक काम करते हैं, क्या सर, ध्यान से सुनना जी सर, हमें पता है कि L जो है, L वो L स्क्वायर क्या होता है सर, L स्क्वायर होता है h square plus R square या r square plus h square, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। क्लास नाइन्थ में आपको ये समझाया गया था कि भैया स्लैंट हाइट का रिलेशन रेडियस और हाइट के साथ ऐसे लिखा जाता है, L square is equal to R square plus h square. इतनी बात तो सर क्लियर है, बिल्कुल परफेक्टली पता है सर। अब कुछ कनेक्शन बिठाना पड़ेगा बच्चों ताकि हम यहां पर कुछ तो चीज ला पाए। ध्यान से सुनना बेटा जी सर, यहां हमें चीजें सेट करनी पड़ेंगी। अब देखना यहां अपन को करना क्या है, ध्यान से सुनना, ठीक है। यहां बस ये बैलेंस करना ही सबसे बड़ी बात है यार कि बैलेंस कैसे किया जाए, ठीक है। तुम एक काम कर सकते हो, तुम एल स्क्वायर जो तुमको वो दिया है ना, L square is equal to R square plus h square, हाँ सर, यहां से तुम यहां से तुम एच स्क्वायर की वैल्यू निकालो, तो एच स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी बेटा, L square minus R square. H से स्क्वायर हटाएंगे तो प्लस माइनस में मत लिखना, सिर्फ प्लस में लिखना बेटा, क्योंकि जो एच है वो हाइट है, हाइट बेटा माइनस में नहीं होती, प्लस में होती, तो पॉजिटिव, ये प्लस का ही अंडर रूट आएगा, माइनस मत लगा देना। तो एक चीज तो ये हो गई, ये कहां से निकाल दिया सर अपन ने, ये निकाल दिया बेटा बेसिकली वहां से, है ना, यहां से निकाल के अपन ने रख दिया, ठीक है सर, डन, ठीक है डन, ये अपन ने लिख लिया। अब क्या करें सर, अब एक काम करते हैं, ये h जो अपन ने निकाला ये L और R में निकाल दिया, L की वैल्यू R में निकाल दो यहां से, देखो L की वैल्यू R में कैसे आएगी देखना, A के पास पाई आर स्क्वायर भेजो माइनस का हो जाएगा, is equal to pi R L, L की वैल्यू निकाल दो, पाई आर बेटा डिवाइड करने आ जाएगा, A minus pi R square upon pi R, ये क्या हो गया बेटा L की वैल्यू, ये L की वैल्यू अपन इसमें रख देंगे इक्वेशन नंबर वन में, इक्वेशन नंबर वन में रख देते हैं, ठीक है, done sir, putting in equation number one, ठीक है। तो h is equal to बेटा under root L square, under root L square, what is L square, L square है क्या सर, तो मैं बता देता हूं आपको L स्क्वायर क्या है। L ये स्क्वायर करेंगे तो बेटा क्या आएगा, A minus pi R square upon pi R, ये L हो गया, हाँ सर। L स्क्वायर बेटा मतलब इसका स्क्वायर रहेगा, क्या इसका स्क्वायर रहेगा, ठीक है, ये L स्क्वायर हो गया, और उसके बाद अंडर रूट में माइनस आर स्क्वायर, तो माइनस आर स्क्वायर. अब मेरी बात सुनो ध्यान से, क्या सर, h की पूरी वैल्यू देखो r में हो गई, r r r। A बेटा कांस्टेंट है, मैं फिर बोल रहा हूं a कांस्टेंट है, a से डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसको सॉल्व कर लो। जब अच्छे से इसको सॉल्व कर लेंगे तो h की वैल्यू अपन उठा के यहां रख देंगे, r में हो जाएगी, तो पूरा टर्म r में कहलाएगा अपना, ठीक है, डन सर। चलो करते हैं, <clears throat> ध्यान से सुनना जी सर, इसको थोड़ा पीछे ले लें, ठीक, डन।
हाँ भाई, तो इसको सॉल्व करते हैं बेटा, a minus pi r square, ध्यान से सुनो बेटा जी sir, a minus pi r square का square, a minus pi r square का, ठीक है, square, done sir, upon, upon बेटा पाई आर का स्क्वायर कर देंगे तो पाई स्क्वायर आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, पाई स्क्वायर आर स्क्वायर आ गया, फिर आगे आएगा माइनस का आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर को अपन आर स्क्वायर अपॉन वन लिख लेते हैं। अब जल्दी से बेटा इसका एलसीएम लेते हैं, एलसीएम आएगा दिस इंटू दिस, तो pi square r square into one, है ना। अब वन का मल्टीप्लाई इससे हो जाएगा तो ये हो जाएगा a minus pi r square, done sir, minus a minus pi r square का स्क्वायर माइनस ये बेटा इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पाई स्क्वायर और आर स्क्वायर का स्क्वायर आर की पावर फोर। डन है? हाँ सर बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं सर। अब देखना इसको सॉल्व करने का तरीका, या तो होल स्क्वायर खोलो तो ये हो जाएगा बेटा a square plus b square, इसका स्क्वायर बेटा ये आएगा a square plus b square minus two a b, two a b, ठीक है, ये हो गया, डन सर। अब माइनस का बेटा अपना पाई स्क्वायर आर की पावर फोर ऑलरेडी है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना जी सर, पाई स्क्वायर आर की power four plus pi square r की पावर फोर माइनस में है, ठीक है, अपॉन में बेटा pi square r square already दिया गया है, अपॉन में क्या है pi square r square already है अपने पास, ठीक है। अब जो बचा वो लिख लेते हैं, तो सर ये बचा अपने पास a square minus two a pi r square, two a pi r square, ठीक है, upon pi square r square, pi square r square. और ये क्या है बेटा, ये वैल्यू आई हमारे पास अंडर रूट में पूरा सॉल्व करने के बाद। कोई दिक्कत, कोई समस्या? नो दिक्कत, नो समस्या। एक बार कंफर्म कर लूं मैं, तो ए यहां से एल की वैल्यू आएगी a minus pi r square upon pi r, ठीक है, एल स्क्वायर की वैल्यू आएगी a minus pi r square का स्क्वायर, पाई का स्क्वायर आर का स्क्वायर, ठीक है, माइनस आर स्क्वायर। तो ये हो गया पूरा सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, डन सर। तो एच जो आया हमारा वो आया बेटा under root, under root a square minus a square minus two a pi r square, done, yes sir, upon, upon pi square r square, ये स्क्वायर रूट में ही है, ठीक है sir, pi square r square. तो बेटा पाई स्क्वायर आर स्क्वायर तो पाई और आर बाहर आ जाएगा, हाँ सर। तो एच की वैल्यू आई बेटा, ऊपर वाला अंडर रूट में रहेगा, ऊपर वाला अंडर रूट में रहेगा a square minus two a pi r square, ठीक है सर, अपॉन बेटा पाई बाहर आ जाएगा इस रूट से, आर बाहर आ जाएगा रूट से। तो ये आया बेटा हमारा काहे का वैल्यू, इसको सॉल्व कर लिया, ये अपन पूरा हटा देते हैं सर जी। ये आ गई हमारी एच की वैल्यू पूरे आर में, और ये वैल्यू अपन यहां रखेंगे बेटा, this value we are going to put here, क्योंकि अब एच को हम किसमें टर्न कर रहे हैं, एच को आर में टर्न कर रहे हैं। तो बेटा वॉल्यूम क्या हो जाएगा हमारा, volume will be V is equal to one upon three pi r square, ठीक है सर, into h की ये वैल्यू आएगी sir under root a square, ठीक है, under root a square minus two a two a pi, ठीक है, then we have r square, ठीक है, अपॉन ये रूट में नहीं है पाई आर, ठीक है, पाई आर। सर काटा पीटी तो करनी पड़ेगी ऑब्वियसली, तो बेटा पाई से पाई गया, आर स्क्वायर है, आर से आर गया, सो व्हाट इज लेफ्ट, जो बचा है वो लिख लेते हैं सर, ठीक है, जो बचा है वो लिख लेते हैं। तो हमारे पास जो बचा वो है बेटा आर अपॉन थ्री, ठीक है सर, आर अपॉन थ्री बचा यहाँ, ठीक है, आर बाई थ्री है ना, नीचे से तो कट गया, और अंडर रूट में बचा सर हमारे पास a square minus two a pi r square, this is in under root, ठीक है, ये बचा हमारे पास। तो ये अपना वॉल्यूम आ गया है बेटा, वॉल्यूम किस टर्म्स में, आर के टर्म्स में, और देख लो ए तो बेटा कांस्टेंट है तो ए की टेंशन आपको नहीं लेनी है। डन सर, बिल्कुल डन। अब बेटा यहां देखना, अब हम यहां पर स्टेप्स शुरू करेंगे। कौन से स्टेप्स बेटा? अब अपन स्टेप्स शुरू करेंगे सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट वाले स्टेप्स। उसमें ध्यान से सुनना, हम इसका पहले करेंगे डिफरेंशिएशन। जैसे ये पूरा आर में है तो इसको अपन क्या मान लेंगे, एफ एक्स नहीं एफ आर मान लेंगे, ठीक है। लेकिन बेटा एक गड़बड़ है, क्या सर यहां रूट है, सॉरी सर यहां रूट है, रूट वाले को तो यार दिक्कत हो जाएगी रूट सॉल्व करना। तो अपन एक काम करेंगे, क्या सर, अपन इसका स्क्वायरिंग कर देते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। और जैसे ही स्क्वायरिंग करा, v का स्क्वायर v स्क्वायर हो गया sir, r square is r square, three square is nine, और ये पूरा रूट टूट जाएगा, तो this will be a square minus two a pi r square. Done है। हाँ सर, इसको और अच्छे से लिख लेते हैं, ठीक है, इसको और अच्छे से लिख लेते हैं एक्सपेंड करके, क्योंकि इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक्सपेंड करना ही पड़ेगा। और हाँ, इसको लेट कर लेते हैं, लेट z मान लेते हैं भाई v स्क्वायर को, v स्क्वायर बार बार नहीं चलाएंगे अपन, z मान लेते हैं इसको, ठीक है, डन सर। तो v स्क्वायर को अपन ने z मान लिया यहाँ, ठीक है sir. R square upon nine into a square, तो ये हो जाएगा बेटा a square upon nine r square, ठीक है सर, ठीक है, इसका मल्टीप्लाई ए स्क्वायर में कर दिया, माइनस, अब इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये आएगा बेटा टू अपॉन नाइन, ठीक है sir, r square into r square, a pi पहले ए पाई लिख लेंगे, ठीक है, a pi r square into r square, r की power four, two upon nine a pi r की power four, two a pi r की power four upon nine, perfect, ठीक है। चलो और step number one sir, step number one है हमारा डिफरेंशिएशन करना, तो differentiating with respect to r, r के रिस्पेक्ट में, क्योंकि आर है बेटा, तो इसको ध्यान से सुनना, इसको मान लेते हैं अपन लेटेस्ट से, वी स्क्वायर तो हटा ही दिया, हाँ सर, तो अपन एक काम करेंगे, वी स्क्वायर तो अपन ने टाटा बाय बाय कर दिया, अपन ने एक काम किया सर क्या, कि हमने यहां पर लिख दिया एफ आर, हमने मान लिया कि ये फंक्शन आर के टर्म्स में, f r is equal to z is equal to this a square r square upon nine, ठीक है सर, माइनस टू अपॉन नाइन, ठीक है सर, ए पाई आर की पावर फोर।
Done, yes sir, ठीक है, डन। चलो भाई आगे बढ़ा जाए। तो अब अपन differentiate with respect to r करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सर, एफ डैश आर कहलाएगा। क्या कहलाएगा, एफ डैश आर। इसके पीछे डी बाई डी आर लगेगा सर, इसके पीछे भी डी बाई डी आर लगेगा, d by d r of z, ठीक है, इन दोनों चीजों के पीछे डी बाई डी आर लगेगा। ध्यान से सुनना, डी बाई डी आर, ठीक है sir, a square r square upon nine minus d by d r, d by d r two upon nine a pi r की पावर फोर। एक सेकेंड, इसको थोड़ा सा साइड में कर दें, जगह का मसला है यार बच्चों, स्पेस का मसला है, ठीक है। हाँ भाई, two upon nine a pi r की पावर फोर, ए पाई आर की पावर सर जी फोर। अब बेटा इन दोनों को डिफरेंशिएट करना है, इसको तो कर दिया है ना, इसका डी बाई डी आर लगेगा तो एफ डैश आर हो जाएगा। यहां समझना बेटा, यहां आपको देखने की जरूरत है कि आर है बस वेरिएबल, ए स्क्वायर बेटा कांस्टेंट है, नाइन कांस्टेंट है, तो ए स्क्वायर अपॉन नाइन अपन ने पीछे निकाल लिया, ठीक है sir. D by d r किसका, d by d r r square का, और इसका आप चेक करोगे तो टू आर आएगा बेटा, क्या आएगा, टू आर, ठीक है, minus two upon nine constant है, ए कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, तो डी बाई डी आर किसका होगा बेटा, आर की पावर फोर का। डी बाई डी आर किसका होगा दोस्त, आर की पावर फोर का। कॉफिशिएंट्स जो कांस्टेंट्स है उनको पीछे निकाल लिया, इसका आएगा फोर आर क्यूब, ठीक है सर, इसका आएगा टू आर, इसका आएगा टू आर, तो लिख देते हैं बेटा two upon nine a square into r. A square upon nine था, a square upon nine, two r आ गया तो टू आर इंटू दिस, तो two r a square upon nine, ठीक है सर, माइनस बेटा ये आएगा फोर आर क्यूब, कितना आएगा फोर आर क्यूब, तो यहां फोर आर क्यूब जैसे two upon nine a pi, ठीक है, और ये आएगा फोर आर क्यूब, तो फोर टू जा एट, क्या हो जाएगा फोर टू जा एट, तो सर जी ये एट अपॉन नाइन हो जाएगा, इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं, तो एट अपॉन नाइन हो गया, ठीक है सर, एट अपॉन नाइन हो गया, पाई हो गया, आर क्यूब की जगह आर क्यूब अपन यहां लिख लेते हैं। ये आ गया बेटा अपना F Z R, F Z R, F dash R, ये आया, ठीक है। मैं फिर बता दूं, a square upon nine coefficient है, कांस्टेंट है, पीछे आ जाएंगे, पीछे आ गए d by d r, r square का हुआ टू आर आया, टू आर इंटू दिस, तो two upon nine a square r, two upon nine a square, two upon nine a pi जो है two upon nine a pi, ये पूरा कांस्टेंट पार्ट है, पीछे आ जाएगा two upon nine a pi, d by d r r की power four, d by d r r की power four is four r cube, four r cube हो गया, फोर आर क्यूब का मल्टीप्लाई करा तो ये आ गया बेटा, ठीक है, डन है, हाँ सर डन है। स्टेप नंबर टू क्या होगा सर, स्टेप नंबर टू होगा आपका जो d by d x, d by d x कह रहा हूं यार सॉरी, जो आपका एफ डैश एक्स आया यानी एफ डैश आर आया बेसिकली, ठीक है सर, उसको इक्वल टू जीरो रख के आप वो निकालो क्रिटिकल पॉइंट्स, ठीक है सर, रख लेते हैं इसको, क्रिटिकल पॉइंट्स आर की वैल्यूज होंगी, ठीक है, चलो सर रख लेते हैं। तो ये हो गया बेटा टू अपॉन नाइन, ठीक है, ए स्क्वायर आर, ठीक है, माइनस एट अपॉन नाइन, ठीक, a pi a pi r cube is equal to zero. अब मेरी बात समझना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। यहां कई बच्चे इसको वहां ले जाएंगे और गड़बड़ हो जाएगी, गलत हो जाएगा। नहीं, सुनते जाओ मेरी बात। जी सर, कॉमन लो बेटा इन दोनों से, जैसे two upon nine, two upon nine common है, है ना, टू अपॉन नाइन कॉमन, ठीक है, ए स्क्वायर और ए तो ए कॉमन है, आर और आर क्यूब में से आर कॉमन है, ठीक है, ब्रैकेट में क्या बचा, टू अपॉन नाइन गया, एक ए गया, आर गया, यहाँ ए बचा सर बस, ठीक है, minus two upon nine two तो फोर बचा सर, यहाँ फोर बचा, ठीक है, फोर टू एट होता, ए बाहर गया, आर बाहर गया, पाई रह गया क्या, हाँ पाई यहां नहीं है, ठीक है, तो यहाँ फोर पाई आर स्क्वायर आया, क्या आया sir, four pi r square is equal to zero. अब यहां से जब अपन अच्छे से सॉल्व करेंगे तो अपन को सबसे पहले इतना पार्ट इक्वल टू जीरो लेना है, फिर इतना पार्ट इक्वल टू जीरो लेना है। जब इतना पार्ट इक्वल टू जीरो लेंगे ना, two upon nine a into r is equal to zero, तो आर की वैल्यू पे फोकस करना है क्योंकि एफ डैश आर है बेटा ये, तो टू अपॉन नाइन जीरो के पास जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, r is equal to zero आएगा, ये पॉसिबल नहीं है, रेडियस जीरो नहीं हो सकता, रेडियस जीरो नहीं हो सकता, तो इसके नीचे क्या लिखोगे आप, रिजेक्टेड। आप क्या लिखोगे, रिजेक्टेड, और लिख देना radius can not be zero, ठीक है, rejected, radius can not be zero. Done, yes sir, next करते हैं सर, ठीक है। नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट इतने पार्ट को बेटा इक्वल टू जीरो रखना है, a minus four pi r square is equal to zero, four pi r square वहां जाएगा तो a is equal to plus का फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। आर स्क्वायर बेटा ए अपॉन फोर पाई आएगा, आर स्क्वायर क्या आएगा दोस्त, ए अपॉन फोर पाई, ठीक है। आर क्या आएगा बेटा, आर आएगा प्लस माइनस मत लिख देना, सिर्फ पॉजिटिव रूट में आएगा, ठीक है, प्लस माइनस नहीं आएगा क्योंकि रेडियस नेगेटिव नहीं होता है। तो आर आएगा बेटा under root a upon four pi, under root a upon four pi, ठीक है। तो ये जो आई ना, हाँ सर, ये जो आई ना बेटा, इसको हम बोलेंगे ये हमारा क्या है, critical point, this is our critical point, ठीक है, डन है, क्रिटिकल पॉइंट, ये हमारा क्रिटिकल पॉइंट है, ठीक है। अब क्रिटिकल पॉइंट आ गया, सेकंड स्टेप भी हमने कंप्लीट कर लिया, फर्स्ट भी कंप्लीट कर लिया, थर्ड स्टेप क्या होता है, थर्ड स्टेप होता है एफ डैश आर जो आया, जो ये एफ डैश आर आया, इसका डबल डैश लाओ। डबल डैश मतलब बेटा कुछ ना कुछ तो मुझे इरेज करना पड़ेगा, एक बार आप देख लो, सो that मैं ब्लैंक स्लाइड पे चल के इसको उड़ा दूं और इसको जल्दी से इरेज कर दूं। क्लियर है? हाँ सर, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। तो मैं ब्लैंक स्लाइड पे ही जाऊंगा बिकॉज यहां तो काम करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है सर, ब्लैंक स्लाइड लगा दो, ठीक है, डन। तो सर जी हमें एफ डैश आर से थर्ड स्टेप पे चलने पर, थर्ड स्टेप क्या है, पहले एफ डैश आर कॉपी करो, एफ डैश आर कॉपी किया सर, क्या आया सर एफ डैश आर बेटा, ये आया two upon nine a square r, ठीक है, two upon nine a square r, done, ठीक है, minus eight upon nine a minus eight upon nine A pi r cube I guess, cube नहीं है सर, फोर है शायद, हाँ क्यूब है, ठीक है डन। तो अब अपन को इसको डिफरेंशिएट करना है, तो बेटा अपन लिखेंगे differentiating both sides with respect to r, r के रिस्पेक्ट में। तो इसका जैसे डिफरेंशिएशन होगा एफ डबल डैश आर हो जाएगा, डी बाई डी आर आएगा बेटा नीचे, f dash r is equal to, बेटा दो चीजें हैं दोनों को अलग अलग लिखेंगे तो डी बाई डी आर, दोनों में अलग अलग डी बाई डी आर लगेगा, two upon nine, two upon nine a square r minus d by d r, d by d r eight upon nine, ठीक है, a pi r cube. Done है सर, बिल्कुल डन है, आगे चलते हैं, ठीक है। Two by nine a square, ये ए, ये तो पूरा कांस्टेंट है, ए एरिया है कांस्टेंट है, तो टू बाय नाइन पीछे आ जाएगा, ए स्क्वायर पीछे आ जाएगा, बेटा बचा आर, तो d by d r, d by d r, r पे अटैक करेगा, जो एक्चुअली बेटा कट होके बलिदान दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट माइनस बेटा eight upon nine a pi, ये पीछे आ जाएगा, eight upon nine a pi पीछे आ जाएगा, eight upon nine a pi पीछे आ गया, d by d r of r cube चलेगा, d by d r of r cube चलेगा, और इतना पार्ट अपन को थ्री आर स्क्वायर देगा, कैसे देगा वो आप कमेंट में बताओगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा two upon nine a square, ठीक है, माइनस ये देगा बेटा eight upon nine a pi as it is into ये देगा थ्री आर स्क्वायर. काटा पीटी करते हैं सर, ठीक है, इससे इसको कट किया बेटा थ्री आया, तो अब क्या बचा हमारे पास, एफ डबल डैश आर आ गया बेटा, एफ डबल डैश आर आ गया, और ये क्या है दोस्त, ये है अपने पास two upon nine a square minus eight upon three a pi r square, a pi r square. So this is eight f double dash r. Step number three accomplished, ठीक है। Step number four, last step sir, last step ये है कि हमें, ध्यान से सुनना बेटा, हाँ जी, लास्ट स्टेप ये है कि हमें एफ डबल डैश एक्स में क्रिटिकल पॉइंट की वैल्यू रखनी होगी। R is equal to under root a upon four pi, under root a upon four pi, ध्यान से सुनना, r is equal to under root a upon four pi, a upon four pi, यहां लिखता हूं मैं ए अपॉन फोर पाई, ये कहां रखना है बेटा, in f double dash x, इसमें रखना है, f double dash r sorry, इसमें रखना है, और देखना चेक करना है, ठीक है। तो एफ डबल डैश आर की जगह ये रखना है, ठीक है, मैं फिर बोल रहा हूं f double dash r, r की जगह ये रखना है, ठीक है, under root a upon four pi, Is equal to sir ji two upon nine, ठीक है, ए स्क्वायर, ठीक है, minus eight upon three a pi r square. R square का मतलब है बेटा आर ये है तो आर स्क्वायर होगा, रूट टूट जाएगा, ए अपॉन फोर पाई आएगा, ए अपॉन फोर पाई आएगा। डन है सर, बिल्कुल डन है, ठीक है। काटा पीटी करते हैं सर, पाई से पाई कट जाएगा, इससे बेटा ये कट जाएगा टू टाइम्स, ठीक है। What do we have now, अब हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा sir two upon nine a square minus two upon three a square, two upon three a square. Done, a into a a square. इसको सॉल्व करेंगे बेटा, एलसीएम वेलसीएम लेंगे, पहले ए स्क्वायर कॉमन ले लो, ब्रैकेट में आएगा two upon nine minus two upon three, ठीक है। तो ये माइनस फोर अपॉन नाइन आएगा, तो ये आएगा बेटा माइनस फोर अपॉन नाइन और ए स्क्वायर। बेटा ये नेगेटिव आया, ये नेगेटिव आया तो मैक्सिमा चाहिए था, मैं मैक्सिमा मिल गया। क्या आया दोस्त, ये नेगेटिव। कैसे नेगेटिव सर बता तो दो भाई, ए स्क्वायर जो है वो एरिया का स्क्वायर है, ये तो स्क्वायर है तो पॉजिटिव होगा। अब पॉजिटिव और ये negative number, positive negative negative, तो ये क्या आया बेटा, ये हम लिखेंगे ये नेगेटिव आया, और अगर ये नेगेटिव आया तो इसका मतलब पॉइंट ऑफ मैक्सिमा आ गया। तो सर पॉइंट ऑफ मैक्सिमा क्या है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा हमारा क्रिटिकल पॉइंट है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा हमारा क्रिटिकल पॉइंट आ गया सर। क्या है sir, r is equal to under root a upon four pi, ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है। मतलब इस पॉइंट पे मैक्सिमम वैल्यू आएगा, मैक्सिमम, इस पॉइंट पर मैक्सिमम वैल्यू आएगा। पर हमें ये नहीं पता करना, हमें थीटा, ध्यान से सुनना, बात सेमी वर्टिकल एंगल की हो रही थी। अभी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में तुमको समझाया है सेमी वर्टिकल एंगल ये होता है, ये होता है, इसको अपन ने थीटा मान लिया। तो हमें बेसिकली थीटा, जो सेमी वर्टिकल एंगल थीटा है वो प्रूव करना है साइन इनवर्स वन बाय थ्री, हमें ये प्रूव करना है, समझ रहे हो, ये प्रूव करना है, टू प्रूव आप कह सकते हो। तो ये हमें प्रूव करना है। चलो सर हम प्रूव करते हैं, इतना पार्ट बनाऊंगा बस मैं, ठीक है, दिस दिस दिस, ठीक है। ये ट्राइंगल बनाते हैं और इस ट्राइंगल का भी नाम लिख देते हैं बेटा। ये हो गया अपना triangle A B and C, ठीक है। तो ए बी सी ट्राइंगल बनाता हूं आपके लिए मैं ब्लैंक शीट पर, ठीक है सर। यहां बनाते हैं बेटा triangle A B C, this is triangle A B C. जल्दी से सर पॉइंट रख लो, ए बी सी, हो ठीक है। ये ट्राइंगल एबीसी हो गया, यहां पर अपन ने 90 डिग्री मार्क कर दिया, ये हमारा सेमी वर्टिकल एंगल यानी कि थीटा हो गया। कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर, आगे करते हैं, ठीक है। तो ध्यान से सुनना जी सर, ये है बेटा स्लैंट हाइट एल, ये है बेटा अपना हाइट एच और ये है बेटा आर। कोई दिक्कत, कोई समस्या? नो दिक्कत, नो समस्या सर। हाँ अब ध्यान से सुनना, ध्यान से जी सर। ये जो आर है ना, ये जो आर, ये आर किसके अकॉर्डिंग लिखी हुई है? ए अपॉन फोर पाई के अकॉर्डिंग लिखी हुई है आर। ध्यान से सुनो जी सर, ये अपना पॉइंट ऑफ मैक्सिमा आ गया। एक सेकंड रुकना, इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर दूं।
ये अपन ने यहाँ अकोमोडेट कर दी, इसको भी जरा साइड में भेजते हैं। अभी कई बच्चे सोचेंगे सर अब तो हो गया ना, हाँ हो तो गया, लेकिन बेटा अभी लेकिन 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 यहां पर अभी मेन काम बाकी है, वो अपन करेंगे जरा, ठीक है। डन सर, इसको थोड़ा सा साइड में कर दें। खाना खाने के बाद पढ़ाना मतलब डकार आना। <laughs> कोई नहीं, चलो ठीक है। हाँ भाई, तो ये चीज अपन ने ली और थीटा हमें साइन थीटा दिखाना है, देखना साइन थीटा होता क्या है। साइन थीटा, साइन थीटा होता है सम पीपल have, यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। इसके सामने ये है परपेंडिकुलर, इसके सामने ये है परपेंडिकुलर, तो ये होगा बेटा परपेंडिकुलर यानी बीसी अपॉन हाइपोटेन्यूज यानी एसी। डन है? हाँ सर डन है। मतलब आर अपॉन एल चाहिए सर हमें, हमें क्या चाहिए सर, आर रेडियस, सॉरी हाँ radius upon slant height L, ठीक है। तो बेटा रेडियस तो हमने एरिया में ले आए, ध्यान से सुनना जी सर। रेडियस, अब देखो बात ऐसी है कि आर और एल हमको दोनों सेम वेरिएबल में लाने पड़ेंगे, तब जाके काटा पीटी हो पाएगी, तब जाके हम वन अपॉन थ्री ला पाएंगे, ठीक है सर। होगा कैसे आओ बताते हैं, ध्यान से सुनना जी सर। अपन ने लिंक किसको बनाया था, लिंक, लिंक कहाँ चला गया, ठीक है एच हो गया ये, एच को मारो गोली, तो यहां एल ये आ गया, ठीक है एल लो भैया ये है एल, ये है बेटा, ये भी एल जो है वो आर और ए में है, ये उठाएंगे अपन, ठीक है। ये बस यही तो चीज है, यही तो समझना, ये एल उठाओ बेटा यहां से, A minus pi R square, ठीक है, A minus pi R square, L क्या है बेटा, A minus pi R square, ठीक है, अपॉन पाई आर, ये एल है, ठीक है, डन सर। अच्छा ये एल जो है पूरा पूरा किस में है बेटा, एल जो है पूरा पूरा आर में है, क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। अब एल की वैल्यू अगर मैंने यहां लिख दी तो यहां पर ए आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा सर। अब समझते हैं ना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं आपको। आर की जगह मुझे ये लिखना है जो आया, आर की जगह मैंने लिखा बेटा under root A upon under root, अरे भाई रुक जाओ एक सेकेंड, आर की जगह अगर मैं ये लिख दूं ए के टर्म्स में, एल की जगह अगर मैं ये लिख दूं ए के टर्म्स में, तो क्या कुछ काम बन पाएगा? बन तो जाना चाहिए यार। पहले इसी को सॉल्व कर लें क्या, इसको ही सॉल्व कर लेते हैं आर की वैल्यू रख के, ठीक है। आर की वैल्यू अगर यहां रखेंगे तो क्या आएगा बेटा, नहीं ऐसे नहीं करेंगे, मतलब वैल्यूज तो क्लियर है दोनों, आर और एल ए के टर्म्स में हम लिखेंगे। देखो बेटा ध्यान से सुनना, यहां पर अपन ने एक ही एक और वैल्यू भी निकाली थी, देखो कहां चला गया, कहीं ना कहीं तो निकाली है, दिख क्यों नहीं रहा है यार। ए इज इक्वल टू, ये टी कहां चला गया, इसको टी लिखो, ठीक है। यहां कहीं तो वैल्यू है बेटा, ध्यान से देखना पड़ेगी अपन को।
एक सेकेंड, ए की वैल्यू यार निकाली तो थी, कहां चली गई सब? एक ए की वैल्यू आई थी अपनी, कहां है? मैंने इरेज कर दी क्या? A is equal to critical point F dash ये आया, फिर इसको सेकंड वाला पॉइंट कहां रखा था, इक्वल टू जीरो वाला, ये ये है भैया ए, ये कह रहा हूं ना मैं, कहीं ना कहीं तो है। ये जो पॉइंट दिख रहा है ना A is equal to four pi r square, भाई बहुत खतरनाक क्वेश्चन है ये। ये जो पॉइंट दिख रहा है ना, इक्वेशन कितनी बन गई, एक बनाई, दूसरी तो नहीं बनाई, नहीं सर, इसको दूसरी इक्वेशन बना देते हैं। चलो ये इक्वेशन टू हो गई। ये उठा बेटा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है, अपन यहां उठाते हैं equation two, A is equal to four pi r square, है ना, रखो यहां L is equal to A की जगह four pi r square minus pi r square upon pi r, ठीक है सर, डन है, बिल्कुल डन है सर, कोई दिक्कत नहीं है। ये आ जाएगा three pi r square upon pi r. तो सर कैंसिलेशन करो, पाई से पाई कैंसिल, are से आर कैंसिल, तो एल कितना आया थ्री आर, एल कितना आया बच्चा थ्री आर आया सर, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर, खत्म हो गया बेटा, लो आर की जगह आर अपॉन एल की जगह थ्री आर, आर से आर कटा, साइन थीटा क्या आ गया बेटा, साइन थीटा आ गया ऊपर वन अपॉन थ्री, थीटा क्या आया दोस्त, थीटा आया साइन इनवर्स, साइन को भेजोगे उधर आर एच एस में, one upon three, this is our answer. यही हमें प्रूव करना था, ठीक है। इन क्वेश्चंस में लास्ट में जब प्रूविंग की बात आती है ना तो बेटा दिमाग खराब कर देते हैं ये क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये ध्यान से देख लो, हो गया क्वेश्चन हमारा फाइनली फिनिश, जल्दी से देख लो, दिस इज डन, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो आगे चलें, जंप करें सर नेक्स्ट पे। हाँ सर बिल्कुल जंप करेंगे, और वैसे जंप करना ही क्या है सर, अब तो खत्म ही हो गया। हाँ यार ये बात तो सही है, खत्म हो गया सेशन, ठीक है। तो we are done with this session and I hope आपको मजा आया होगा। जल्दी से लाइक वाइक कर देना यार, और बढ़िया तरीके से दोस्तों के साथ शेयर वेयर कर देना, सो that बढ़िया तरीके से हम खत्म कर सकें, ठीक है। सो I am ending this, ये सामने से हट जाता हूं, स्क्रीनशॉट ले लो भैया, ठीक है। ये तो थोड़ा ज्यादा हौच पौच हो गया, इक्वेशन इक्वेशन बनाते हुए चलना बेटा, बहुत काम आती है फाइनली। तो सेशन खत्म हो गया है, वाओ कॉन्ग्रेचुलेशंस, पर एक्सरसाइज खत्म नहीं हुई है, हमारे तीन क्वेश्चंस और बचे, 27, 28, 29, तो वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगा, वो भी बड़े बड़े हैं एक्चुअली, वो एमसीक्यूज हैं, पर एमसीक्यूज का ये मतलब नहीं है कि सर छोटे छोटे तो हैं ही सर, तीन एमसीक्यूज तो हैं इसी में करा दो, नहीं बेटा एमसीक्यूज हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि बस उड़ा के करा दूंगा, उसको भी एक्सप्लेन करूंगा। सेशन को लाइक कर देना, बढ़िया तरीके से मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट सेशन में। Magnet Brains पर ऐसे ही पढ़ते रहो, क्योंकि हम आपको हमेशा प्रोवाइड कराते रहेंगे 100% free of cost high quality education for K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12, अपना हर हालत में CBSE बोर्ड हर सब्जेक्ट आपको यहां इसी चैनल पर पूरी तरह से पढ़ाया जाता है, and that too free of cost.
हिंदी मीडियम के जितने भी बालक बालिकाएं हैं भैया, जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, ये सारे बोर्ड्स में है, कोई दिल्ली बोर्ड में होगा, कोई बिहार, कोई यूपी, एमपी और राजस्थान, ये पांच स्टेट बोर्ड जो हैं क्लास सिक्स टू ट्वेल्व हम केटर करते हैं, पढ़ाते हैं हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर, जहां पर हिंदी मीडियम वाले बच्चे बढ़िया तरीके से free of cost high quality education प्राप्त कर सकते हैं। और नोट्स के लिए बेटा class six to twelve English medium and Hindi medium all subjects के PDF notes made by experts आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर विजिट करके। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम exercise 6.3 खत्म करेंगे। Till then happy learning, take care, bye.